लगभग चार हजार दोसो धर्म है इस दुनिया में और उनकी वज़े से राचाने कितने लोग हर दिन मरते हैं, मारते हैं लेकिन तुम चैसों ने एक नए धर्म को चनम दिया है करप्शन मार दूंगा सबको या खुद मर जाओगा किलर जो भी है वो कियाम मुझरिम नहीं है लेकिन वो अपने दिमाग में एक सिपाही है जो सत्त के लिए लड़कर जूट पर जाये देशाता है पात साल पहले मेरी बीवी मर गई थी तब से मैं सटग गया हूँ अब तुझे ऐसी मौत मारों का कि तू इस चनम में चलेगा बंदूग दिगा कर ड़ाता है क्या बंदूग तो सिर्फ शॉप के लिए रखता हूँ तगाने के लिए नामी काफी है इंदर्थ अंधली जनम तक चलेगा तुम इस्टन यरॉप इंचार्ज केके के साथ महाँ जाओ चोटी मश्री बहुत पकड़ ली अब मगरमश पकड़ने के बारी कानून को हाथ में लेने का हक सिर्फ कानून के हाथों को होता है हम खाकी वर्दी वाले उसे खाक में मिलाएंगे इस साले को छोड़ना नहीं है और कानून कानून था लेस्मेक थीज बास्टर्स नव कोई सेरील किलाथ हु नही हो ना वो जो शेयर में पोलीस वालो को मार रहा हुआ मैंमलास अगीन ल्ग तोड़के यही खोड़के जामीन कानू दू कही ल्ग लगे आजाग सरकारी रिवॉल्वर की गोली में आज भी बहुत तम है, तु बचेगा नहीं दो टके की जान लेने नौ मिलिमीटर की गोली नहीं, छपपन इंच का जिगरा चाहिए प्रेज को मारने के लिए सरकार जो रखम देती है उससे जादा तो एक ट्राफिक पुलीस हवलदार एक हफते में कमा सकता है दिल्ले से ओडर आया है, जाव वक्स एक शपत आपने लिए थे, अपनी वर्दी और फर्स के लिए एक शपत मैंने लिए बाबा, इस मैडल की खोई होई इजद लोटाने की जनने खाकी पहनने का हाक नहीं उन्हें खाक में मिलाने की आपका सच और मेरा सच ये कैसे हो सकता है आपको इंवेस्टिकेशन के बारे में सुनना नहीं है ना सर लेकिन उन्फॉर्चुनेटली इस इंवेस्टिकेशन के अलावा आई हब नथिंग मिलन मिलाब जफेरी ने सत्मे जायते नामक फिल्म उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कोटी देखना पसंद करते हैं उसे कहानी अभिने निर्देसन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता गिसी पिटी कहानी और बासी हो चुके फारमूलों में जखड़ी सत्मे जायते में मिलन निर्देसक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिल्मे बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्मे जैते में दोहराया गया है फिल्म में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वा भरष्ट पलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पलिस विभाग में हलचल मत जाती है पलिस इंस्पेक्टर सिवांज यानि मनुच बाचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वा इस पलिस के दुसमन को ढूड़ निका बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्य क्यों कर रहा है इसके जवाब फिलम में मिलते हैं कहानी का सबसे कमजोर पहलु या है कि जब यह राज खुलता है कि बीर हत्य क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर दौरा दी गई हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को इसे लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिलकुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है। सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धीरे धीरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती। बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है। साहरे राम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुच कर वह अपना काम कर जाता है। किसी भी तरह फाइट सीन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाया जाएं बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादो का है। सीन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है। तो जोन की पॉल खुल जाती है। मनोज बाजपरी अब एक जैसा भी ने करने लगे हैं। बागी टू का ही एक्स्टेंट सत्मय जयते में नजराता है। नई हिरोएन आईसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक हिरोएन होना चाहिए। आईसा काब ने निरास जनक है। सत्मय जयते के बारे में सत्य बात यही है कि इससे दूर ही रहा जाये तो अच्छा है। किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्छो कमार और जोन अबरहम अब अक्रम सा साथ काम नहीं करते। ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्छे की जिगा जोन के लेने के बास से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है। आखरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयज करम मसाला और हाउसफुल जैसी फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं। लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां च्छे कुमार हौकी खिलाडी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को भनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुज बैस्पी के पास सत्त में उत जायते थी। इस फिल्म की कहानी बेहसरल है। ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा। मिलन मिलाब जाफेरी पहले इस से पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्में बना चुके हैं। ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका एक्सपर्मेंट हैरत करता है। हाला कि देशबक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पे एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरास कैफे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौजूद हैं। आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्सन सिनिमा को याद कर पाएंगे। इस फिल्म में मौल प्लाट में एक्सपर्ट कुमार की फिल्म कब परिस पैक का हायंग और आपको दिखाए देगा। लेकिन क्योंकि मिलन को इस से पहले देश भक्ती फिल्म पराने का एक्सपरियंस नहीं है, शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है। फिल्म में नौरा फतेही का दिल बरगाना अपना काम ठेक से करता है और इस गाने को वो सुपर हाट आउतार में हैं। फिल्म का बेग्राउंड इसको और भी फिल्म का साथ देता है। लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है। अलागी जौन और मनौजबाजपई के डालाग शीटी बजाने लाइक है। और फिर इस फिल्म में जौन का मसा, अमका मसल पाउर आपको कल के जिम के लिए प्रेयर करता है। मनुज बाजबे फिल्म में वही करते हैं जो करने में एक्सपर्ट हैं वो आपको बांध लेते हैं और कमजोर स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नहीं होने देते हैं जहां जान एक्सन में हिट हैं मनुज बाजबे परिजन्स में ही कमाल कर देते हैं फिल्म में डेबू कर फिल्म की प्रिडिक्टेबल कहानी अगर आपको परमाड़ू अच्छी लगी थी तो यह फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हलागि अगर आप लाजिक सिनेमा देखने वालों में से हैं तो यह फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेशान कर सकती है यह मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाब जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले किरप्सन पर वेश्ट है बीर अनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बीर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामयाब नहीं होती तो डी सीपी सिवांस यानि मनुच बाचपई को ये केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोशिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बीर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है डी सीपी सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस वापसर है जो killer के mind में चलने वाले plan को crack कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये script writer भी लगता भोल गये हैं इस film के साथ यही issue है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक point पर पहुँचने के बाद भटक जाती है film का subject outed है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते है film का direction और writing दोनों ही बहुत खराब है आप decide नहीं कर सकते कि दोनों में से ज़्यादा खराब क्या है film के director मिलाब जाफेरी ने ही कहानी लिखी है उनके signature dialogue ने film को comedy बना दिया है serious scene में भी film के dialogue फ़नी लगते है film को seriously लेना impossible है जोन अबरहम हमेशा की तरह समझदार actor रहे है लेकिन heavy muscles और attitude के अलावा वो किसी चीज में involved नहीं लगते है वो स्क्रीन पर काउन सा scene कर रहे है उन्हें इस से कोई मतलब नहीं लगता killing से लेकर romance करते हुए उनके expression same रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में heroine सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वो जानूरों की क्यार करती है बीज को साप करती है NGO में बच्चों को पढ़ाती है और painting भी करती है आईसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज बाजपे ने अपने किरदार के साथ नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेखूपिया उनके सांदार अभिने पर भार नी पड़ती है अमरता खनविकर जिन्होंने सिवांस के पतनी का रोल किया है उनका रोल बहुत छोटा है फिल्म में रोना फतेही का डांचिंग आइटम नंबर दिल पर अच्छा है इसके लवा आतिप असलम का पानियो सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अलबम का म्यूजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देकर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जोनो बरहम अब एक संथिलर सत्मयो जायते के साथ हाजिर थे गुच्छे से भरा बैठा एक सक्स कैसे किले दम पर करफशन के खिलाप लड़ता है इससे सत्मयो जायते में दिखाने की कोइसес की गई है फिल्म की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मयो जायते सतिता से मील و दौर दिखाए दिएती है इस मसाला फिल्म को देखते भी आपको कई बार सत्तर और अस् sign के दुसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुवात में बीर एनी जॉन अबरहम एक पुलिस वाले को जिन्दा जला देता है और इस घर्णा के बाद ही फिल्म का प्लाट तेयार होता है ये फिल्म सिस्टम से लड़ते हैं एक युवा की कहानी है जो करप्ट पुलिस वालों को ठीका आने लगाना चाहता है फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्शन पर आधारित है फिल्म में जॉन अबरहम जिस किरदार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्शन में लिपता है वो इसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सिवांस यानि मनुज लगती है फिल्म की कहानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लचर, स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते है फिल्म यथार्थ से दूल दिखाई देती है हालाकि जान कई एक्शन सिक्वेंस में परभावित करते हैं टायर फारते हुए और बुरे लोगों की पिट कर रखते हैं नियू कुमार आईसा सर्मा कैमरे पर काफी कॉन्पिन नजराई हैं फिल्म परमाडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्षे कुमार की राह चलने वाले जोन अब रहम अब मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमा रहे हैं भा जिसे कहानी सुनते वक्त सिल्स लेवार घटनाय देखना दिल्चस्प हो जाता है फिल्म का एक्षन जबर्दस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्षन और समवादों को दर्शा आ गया है उसी तरह का फ्लेवर फिल्म में भी देखने को मिलता है जोन अबरहम और मनुज ही वाली कहानी बड़े अच्छे तरीके से ज़स्ती है फिल्म का बैग्राउंड स्कोर बढ़िया है और भरस्टा चार खतम करने के लिए परियोग में लाए गया स्टाइल को अच्छे तरीके से दर्शा आ गया है मनुज बास पर एक बार फिर से दंदार एक्टिंग करते नजर आते हैं वही एक्षन के लिए मसहूर जानबर हम पूरी तरह से किर्दार में डूबे नजर आते हैं मनिश चौधरी और आईसा सर्मा का काम भी सहज है हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायो मातरा में डाले जाने चाहिए इसलिए कमर्शिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही जरूरी है लंबे समय के बाद संपूर मसाला फिल्म सत्मय जयते के रूम में दर्शकों के सामने आई है इसमें एक्षन के लिए जौन अबरहम है अभिने के लिए मनोजबास पे ही है पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ पाट पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है। लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं। मनुज बाजपी और जान अबरहम के किरदार की लड़ाई को कहीं बेहतर तरीके से दिखा जा सकता था। लेकिन इसक्रिप्ट इसमें फैल हो गई। सत्मे जायते इंतकाम और अच्छाई के सालों पुराने आइडिया को बेचने की कोशिश कर रही है। लेकिन इसका अतिनाटकी परदर्सन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है। जोन अबरहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे एक्षन के पेच्छा कर सकते हैं। लेकिन कभी कभी या काफी भाया नग हो जाता है। सचिया है कि फिल्म की कहानी आज के समय में काफी परसंगीग है। लेकिन फिल्म में इस कहानी को बहने का कहने का तरीका सबसे इसे कमज़ोर बनाता है। सत्मय जयते देशभक्ती और सोचल मैसेज देने में नाकामयाब रही है। लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है। आज भी एक बड़ी ओडियंस मसाला फिल्मों पर अपनी चेब धीली करती है। इसके लवा लंबे विकेंट का फायदा भी इस फिल्म को मिलेगा। ऐसे में ये ये आप मसाला एंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं। इसके पिता पुलिस में काम करते थे। बीर के पिता को एक जूटे करप्शन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारण हुए आतम हत्या कर लेते हैं। अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिंदिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है। और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्शन को मिटाना। अपने इस मकसर को पूरा करने के लिए बीर करप्शन कर रहे है पुलिस वालों को जिंदा जलाने लगता है। बीर को रोकने के लिए होती है DCP सुवांसनी मनुच बाजपई की इंट्री और तब ही सुरू होता है लुका छिपी का ये खेल। जौन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं। इस बार जौन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेशन नहीं कर पाए हैं। वही अगर बात करें मनुज बैजपई के तो हर बार की तरह है एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीत लेते हैं। कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनुज बैजपई के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है। फिल्म की एक्टिंग से सर्मा ने अपने किरदार को बाखो भी निभाया है। डारेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत अच्छे चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं। फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आती है। फिल्म के म्यूजी की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था। इस गाने में नुरा फत्रही का आतार लोगों को काफी पसंद आये था। फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे। खास करके हम बात करें जौन अबरहम और मनुज बास्परी की डालॉग की तो आपको शियर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं। अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन हैं तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है। फिल्म के सबसे बड़ी कमी है इसकी कमजोर स्क्रेप्ट फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लगा सकते हैं कि अगले सीन में क्या होने वाला है। सत्यमों जते मिलाब मिलन जाफेरी दोरा लिखित और निर्देशित 2018 की भारती हिंदी भांसा की एक्षन फिल्र फिल्म है। टी सीरीज दोरा निर्मित और बितरित फिल्म सूट आउट अट वाडला जोकी 2013 में आई थी के बाद जौन अबरहम और बाजपे के बीच दूसरे सहियों को ये चिन हित करती है। इसको निर्देशित के था मिलन मिलाप जाफेरी ने लिखी गए थी मिलन मिलाप जाफेरी के दोरा। इसमें संगीत दिया था साजिद वाजिद और तरिशिबाज की रोचक कोहली और को प्रभू मुखरजी में इसमें बैगराण मुजिक दिया था संजे चौधरी ने इस फिल्म का बज़र था 38 करोड रुपे और इसकी कमाई ही थी 110 करोड रुपे सत्मे जयते के लिए मुख फोटोग्राफी 5 मार्ज 2018 को शुरू हुई थी या 15 अगर्ज 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर 22 सिनमा घरो मेरे लिज़ हुई थी 25 स्क्रीन पर शुरू हुई इस फिल्म को समिशको से मिली चुली प्रतक्रिया मिली और अक्षे कमार अपनी द्रीमा काक्ती की सपोर्ट ड्रामा कोल्ट से टकरा गई फिर भी सत्मे जैते को दर्शकों ने खोब सराहा और A-rated फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये फिल्म बॉक्स अफिस पर सफल रही और साल के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलिबुड फिल्म के रूम में उभरी दुनिया भर में 1.10 बिलियन सत्मे जैते टू एक स्विकल 2021 में रिलीज किया गया था कहानी सतर्क बीरेंद्र यानि बीर राथोड की है जो पुलिस अधकारियों को मारता है एक इमानदार पुलिस अधकारी स्वांसरा थोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है जब सरेल की गिंती बढ़ने लगती है बीर एक पेंटर और चोकिदार है जो भरष्ट पुलिस वालों को आग लगा कर मारता है अपने पहंचान और जागर किये बिना वाब रष्ट चारियों का सफाय करने के लिए जिंता का समर्थन हासिल करता है और सिखा नमक पहसुचिकस्च के साथ गनिश संबंद भी बनाता है बढ़ती लासो की संखे से चिंतित और अन पुलिस को भाईवित देखकर आयुक्त मनीश सुकला ने हत्यारे को पकड़ने के लिए कमांदार अधिकारी सिवांस को बलाया अब आज बदलने वाले एपलीकेशन का उप्यों करते विए बीर सिवांस को फोन करता है और एक भरस्ट रदकारी को जान से मारने की धंगी देता है सिवांस को बिश्वास दिलाया जाता है कि एक पलिस स्टेशन को निसाना बनाया गया है जबकि बीर एक पिट्रोल पंप पर लच्छित भरष्ट प्लिस वाले को लड़ता है और उसे मार डालता है अपनी गलती का एहसास होने पर सिवांस आगे की जांश शुरू करता है और हत्या के पैटन को सत्य में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाच्छ वाई अच्छर से शुरू होने वाले एक स्टेशन से होता है सिवांस और उसकी टीम स्टेशन का पता लगाती है और निगरानी सुरू करती है लेकिनों हत्यार के परतिच्छा कर रहे हैं एक पुलिस वाले के रूप में परचन बीर पुलिस स्टेशन में परबेश करता है और एक भरष्ट पुलिस वाले को परतारित करता है निर्दोस संदेक्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है और पुलिस वाले को जलता होँ देखने के लिए इस टेशन पहुँचता है बीर भागने में सफल हो जाता है और बाद में सिवांस को उसके घर पर मिलता है जहांए दोनों भाई होने का खुला साखरते हैं बीर और सिवांस स्पताल जाते हैं जहां चला हुआ अधिकारी जिन्दा पाय जाता है, बीर खुद बाथरूम जाने का बहाना बनाता है, और चुपके से कमरे में खुच जाता है, अधिकारी को एक बार फिर आग लगा देता है, सारन बजने की आवास सुनकर सिवांस कमरे में आता है और दरवाजा खोलते हैं एक भी स्पोर्ट की चपेट में आ जाता है बीर बाथरूम में लोडता है, खुद को घाल पाता है और पीछे से हत्यारे दोरा हमला किये जाने का नाटे करता है बाद में सिवांस सभी भरष्ट पुलिस कर्मियों के एक सुरचित घर में एकटा करता है लेकिन बीर इसे जलाने में कामयाब हो जाता है और शिखा को डेट पर ले जाता है जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खुण से लटपत कर लिया और एक भरष्ट अधिकारी की पिटाई कर दी असूरा वह सर्बचनिक रूप से उसे मार देता है इसके बाद सिवांस उसका पीछा करता है लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू की नोक पर पकड़ा हुआ पाता है सिवांस तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतंकित पुरसों की पैंटिंग जो मारे गैदकारियों से मिलती जुलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिवांस बीर को आत्ब समर्पड करने के लिए कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भागने में सफल हो जाता है कमिशनर सुकला के साथ सिवांस को बीर में उसी अस्तान पर बिलाया जहां उसके पता की मरती हुई थी सुकला की बेटी होने के खुलासा करने वाली सिखा बीर की हिरासत में है बीर दोरा सुकला दोरा खुद पर मिट्टी का तेल डालने और खुलासा करने के बाद सुवांस चौक जाता है कि उसने अपने पिता को फसाया क्योंकि उसने पुलिस बल में किसी को भी रिस्वात देने के आनमत नहीं दी थी बीर ने खुद को आतम सोन उपर करने का फैसला किया पहल इस से पहले कि सुकला ने भाईयों को खतम करने के लिए अपने पुलिस के से नकब बुलाया आगामी लड़ाई में बीर ने पुलिस कर्मियों को मार डाला और सुकला को किनारे कर दिया रुन रुकने के कई अनुरुद्धों के बाद एक अनुचिक सिवान सुकला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है हलाकि सुकला के सरीर पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को महसूस करना अभी भी बीता जा है और अपने पिता के बदक के पास एक माचिस पड़िवी है जिसमें लिखा है सत्ति में उजयते एक मरतववा बीर उसे जलाता है और सुकला को आगे लगा कर आग को आग लगा कर मार देता है सिवानस और सिखा तब बीर के पाह जाते हैं जो सिवानस को उनके पिता दोरा सिखाई के सबहत सुनाने के लिए कहता है वे उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में ही बीर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म पंद्रा के दुजर अठार को भारती सुतंतरता दिवस के मौके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्षा कुमार की गोल्ड के साथ रिलीज हुई थी फिल्म के लिए संगी साजित वाजित तनिश बाग ची वर्चा कोली और आरको प्रबो मुखर जी दौरा रचित थे जबकि गीस सब्बीर रहमत कुमार आरको प्रबो मुखर जी दानी साबरी और इका दौरा लिखे गए थे बैग्राण इसकोर संजी से अधरी दौरा रचित था फिल्म का पहला कि 1999 की फिल्म सिर्फ तुम से दिलबर मूल रूप से अलकाय गिनिक दौरा गया गया और नदिम सरोड दौरा रचित इस फिल्म के लिए तनेश भास की दौरा नेहा का कड़ दौरा एपूल गाना गया गया था धोरी बनुसाली और इका की आवाज में बनाय गया है यह चार जुले 2008 को रिलीज किया गया था मध्यपुर्वी संगीत प्रभावों के साथ पुना कलपना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुरा फतेही ने बेली डांस किया यह गित गित के साथ सभी संस्क्रडो अर्भी भासस सहीत के साल लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के बार यूटूब पर बिलियन बीच इस पे इस गाने को मिले थे फिल्म का दूसरा गित पानियो सा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था 12 जुले 2008 को रिलीज किया गया था जिसे 26 जुले 2008 को वाजित खान दौरा फिर से बनाय गया गया था 14 अंतिम की तेरे जिसा जिसे आरको प्रभू मखलजी और तुलसी दौरा गया गया था एक अगस्त को रिलीज किया था 2018 संट्रेग एक अगस्त दुले 2008 को टी सिरीज दौरा चारी किया गया था इसमें कुल चार गाने थे दिलबर, पानियों सा, तजदार ए हरम, तेरे जिसा जिसे गया था तरेश बाज की रोचक कोली, चाजित वाजित अरको ने सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद्ध कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक ओपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजू, रेस्थरी, गोल्ड और बागी टू के बाद, 2008 की पांच वी सबसे बड़ी ओपनर फिल्म रही अगले चार दिनों में इसने भारत में करम सा 79.2 मिलियन, 19.3 मिलियन और 19.218 करोड और 10.26 करोड का सुद्ध संग्रह किया जिसने कुल ओपनिंग की 569.1 मिलियन हो गया था भारत में फिल्म का अजिवन संग्रह 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रह सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विदेशी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी सत्मिजेत्य का विस पापी सकल 1.08 बिलियन था जान अबरहम और दिब्या खोशला कुमार के साथ मोखी भूंकानी भाने के बाद सुद्ध कल की पुष्ट की गई यह मिलन मिलाब जाफिरी द्वार देशित और भुषण कमार करशल कमार मोनिस्सा अडवानी मधु भोजवानी और निखल अडवानी द्वार निर्मित होगी सत्मिजेत्य टू सेर्शक्स यह 13 मैं 2021 को रिलीज होने वाली थी मिलन मिलाब जाफिरी ने सत्मिजेत्य नामक फिल्म उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता गिसीपटी कहानी और बासी हो चुके फार्मूलों में जकड़ी सत्मिजेते में मिलर निर्देशक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिल्में बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्में जैते में दोहराय गया है फिल्म में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वा भरष्ट पुलिस कर्मी को चुन-चुन कर जला देता है पुलिस बिभाग में हलचल मत जाती है पुलिस इंस्पेक्टर सिवांज यानि मनुच बैचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वा इस पुलिस के दुस्मन को ढूड़ निकारे बीर को जब यह पते चलता है तो वा सिवांज को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात करता है और चुनेती देता है सिवांत के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वह उसको पकड़ने के करीब पहुंचाता है क्या वह बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्या क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते है कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यहाराज खुलता है कि बीर हत्या क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर द्वारादी के हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुसमन कौन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वह धेर सारे पुलिस आफसर की हत्या क्यों करता है ठीक है कि वह भरष्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिलकुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धिरे धिरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है साहरे राम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुच कर वा अपना काम कर जाता है दूसरी वर सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वा असहाय ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बाद भी गले नहीं उतरती क्यों वा अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बाद डाल दी गई मिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा कि किसी भी तरह फाइट सिन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादों का है सिन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है फाइट सिन एक्षन प्रेमियों को थोड़ा खुश कर सकते हैं हालाकि इनमें कई अंसमिन में नई बात नहीं है लेकिन जॉन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है जॉन अबरहम का चेहरा पूरी फिल्में एक सा रहा कैसा भी सीन हो उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है लेकिन रखा गया कि फिल्म में एक घ्रोएन होना चाहिए आईसा का अब ने निरास जनक है सत्मे जयते के बारे में सत्य बात यही है कि इससे दूर ही रहा जाये तो अच्छा है किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्षोकमार और जोन अबरहम आप अक्रम सा साथ काम नही और हाउस फुल जैसे फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां च्छे कमार हांके खिलाडी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को बनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुज बैस के पास सत्त में उच जायते थी इस फिल्म की कहानी बेहस्तरल है पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे कर अरोब में फश कर आत्म हत्या करते देखने वाले वीर अनिजोन अबरहम का एक ही मकसद होता है पुलिस फोर्स में मौजूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना करप्ट पुलिस वालों को जिन्दा जला कर वो सत्त की जीत करना चाहता है इस हत्यारे को रोकने के लिए DCP सुवां सिनमनोज बास भी को काम पर लगा जाता है और चूहे बिल्ली के इस खेल में कई पुलिस वालों की मौत के बाद जो होता है उसके लिए आपको एक फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा मिलन मिलाब जाफेरी पहले इससे पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्मे बना चुके हैं ऐसे में देशभक्ती के साथ उनका एक्सपरिमेंट हैरत करता है हाला कि देशभक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबा पाएंगे इस फिल्म में मौल प्लाट में अक्चर कुमार की फिल्म गबर इसपैक का हाइंग और आपको दिखाए देगा लेकिन क्योंकि मिलन ने मिलन को इससे पहले देशभक्ती फिल्म बनाने का एक्सपरियंस नहीं है, सुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती ह फिल्म में नौरा फतेही का दिलबर गाना अपना काम ठेक से करता है और इस गाने को वो सुपर हाट आउतार में हैं, फिल्म का बेगराउंड इसकौर भी फिल्म का साथ देता है, लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है, हाला कि जान और मौ मनौजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाजबाज तो एक फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हाला कि अगर आप लाजिक सिनेमा देखने वालों में से हैं तो एक फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेसान कर सकती है ये मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाब जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर वेश्ट है बीर एनी जौन अबरहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बेर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामयाब नहीं होती तो डी सीपी सिवांस यानि मनुजबास पर ये केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोसिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बेर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है DCP सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस आपसर है जो किलर के माइंड में चलने वाले प्लैन को क्रै कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये स्क्रिप्ट राइटर भी लगता भोल गये हैं इस फिल्म के साथ यही इस्यू है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक पॉइंट पर पहुँचने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते हैं फिल्म का डिरेक्शन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब है आप डिशाइट नहीं कर सकते कि दोनों में سے ज्यादा खराब क्या है फिल्म के डारेक्टर मिलाब जाफिरी ने ही कहानी लिखी है उनके सिगनेशर डालाग ने फिल्म को कॉमडी बना दिया है सीरियस सीन में भी फिल्म के डालाग फ़नी लगते हैं फिल्म को सीरिसली लेना इंपॉसबल है जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार एक्टर रहे हैं लेकिन हैबी मसल्स और एटिट्यूड के अलावा वो एक किसी चीज में इन्वाल्ब नहीं लगते हैं वो इस्क्रीन पर कौन सा सीन कर रहे हैं उन्हें इससे कोई मतलब नहीं लगता किलिंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्सप्रेशन सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में हिरोईन सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीच को साप करती है NGO में बच्चों को पढ़ाती है और पेंटिंग भी करती है ऐसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज बाजपेई ने अपने किरदार के साथ नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेकूपिया उनके सांदार अभिने पर भाड़ी पड़ती है अमरता खनविकर जिन्होंने सुवांस की पतनी का रोल किया है उनका रोल बहुत छोटा है फिल्म में रोना फतेही का डांसिंग आटम नंबर दिल पर अच्छा है इसके लावा आतिप असलम का पानियो सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अलबम का म्यूजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देखकर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जान अबरहम अब एक संथिलर सत्मय जायते के साथ हाजिर थे गुच्छे से भरा बैठा एक सक्स कैसे किले दम पर करफशन के खिलाप लड़ता है इससे सत्मय जायते में दिखाने की कोसिस की गई है फिल्म की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मय जायते सतिता से मीलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिल्म को देखते हुए आपको कई बार सत्तर और अस्टी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुआत में बेरें जान अबरहम एक पुलिस वाले को जिन्दा जला देता है और इस घर्णा के बाद ही फिल्म का प्लाट तेयार होता है यह फिल्म सिस्टम से लड़ते एक युवा की कहानी है जो करप्ट पुलिस वालों को ठीका आने लगाना चाहता है फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फहले करप्सन पर आधारित है फिल्म में जौन अबरहम जिस स्किरदार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्सन में लिपता है उसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सिवांस यानि मनुज बाजपई को दिया जाता है तो तंदरता दिवस के दिन रिलीज होने वाली इस फिल्म में देश भक्ती के कई पार्ट पढ़ने को मिलते हैं बुराई पर आच्छाई की चीत जैसे बरसो पुराने कांसेप पारते हुए और बुरे लोगों की पिटाई करते हुए उन्होंने एक एंग्री एंग मैन की भूम का निभाई है मनुज बाजपई इस तरह के रोल्स पहले भी निभा चुके हैं और एक दढ़र और अपने दंदार डालाग से वे दर्श्कों को बांध कर रखते हैं भारी डालाग डिलीबरी और एक्शन मसाला फिल में काफी पसंद हैं तो ये फिल्म एक बार देखी जा सकती है फिल्म की कहानी सामान रहे सोंवादों को काफी दंदार तरीके से लिखा गया है जिसकी वज़े से कहानी सुनते वक्त सिलसले दोवार घटनाय देखना दिल्चस्प हो जाता है। फिल्म का एक्षन जबरदस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्षन और समवादो को दर्शाय गया है। उसी तरह का फ्लेवर फिल्म में भी देखने को मिलता है। जोन अबरहम और मनुजबाजपे के बीच चोर सपाही वाल पूरी तरह से किरदार में डूबे नजराते हैं। मनिश चौधरी और आईसा सर्मा का काम भी सहज है। हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है। हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पराधरित फिल्में बॉक्स अपिस पर लगातार चाही रही। लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गया कि वे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफी नहीं होते। उसमें हर तरह के मसाले सही मातरा में डाले जाने चाहिए। इसलिए कमर्शिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही ज बरश्टाचार को मिटाने का भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है। सत्य में जाते ऐसी हिंसक से भरी फिल्म है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते। कथित होरो और निजाना अबरहम हर कथित मजरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है। वजह है कि भरश्टाचार का अरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर करोसिन डाल कर आग लगा ली थी। यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है, सिर्फ हिंसा की भरमार है। पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ पार्ट पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है। फिल्म के लिए भारी भरकम डालॉक्स लिखे गए हैं लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं। मनुज बाजपई और जान अबरहम के किरदार के लड़ाई को कहीं बेहतर तरीके से दिखा जा सकता था। लेकिन इसक्रिप्ट इसमें फैल हो गई। सत्मे जैते इंतकाम और अच्छाई के सालो पुराने आइडिया को बेचने की कोशिश क कर रही है लेकिन इसका अत्य नात्की परदलसन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जोन अबरहम के होने के वज़ए से आप इसमें अच्छे एक्षन के पैच्छा कर सकते हैं। लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है आज भी एक बड़ी ओडियंस मसाला फिल्मों पर अपनी चेब धीली करती है इसके लवा लंबे विकेंट का फायदा भी इस फिल्म को मिलेगा ऐसे में ये आप मसाला एंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म ए अच्छी होती है लेकिन इंटरॉल के बाद एए फिल्म आपको बोजल महसूस होने लगती है फिल्म की कहानी बिखर जाती है और फिल्म अपने प्वाइंट से भटक जाती है फिल्म की कहानी बहुत ही सिंपल है बीर एनि जोन अब्रहम एक आर्टिस्ट है जिसके पिता पुलिस फोर्स में हो रहे करप्शन को मिटाना अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए बीर करप्शन कर रहे है पुलिस वालों को जिंदा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है डी सी पी स्वांसिनी मनुच बाजपे की इंट्री और तब ही सुरू होता है लुका चिपी काये खेल, जॉन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं, इस बार जॉन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेश नहीं कर पाए हैं, वह अगर बात करें मनुज बैजपे के तो हर बार की तरह है, एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से फिल्म के मुजिक की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था, इस गाने में नुरा फतेही का आउतार लोगों को काफी पसंद आये था, फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे, खास करके हम बात करें जॉन अबरहम और मनुज बैस फिल्म के डालॉग की तो आप को सियर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं, अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन हैं तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है, फिल्म के सबसे बड़ी कमी है, इसकी कमजोर स्क्रेप्ट, फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लग फिल्म शूट आट वाडला जोकी 2013 में आई थी के बाद, जोन अबरहम और बाजबे के बीच दूसरे सहियों को ये चिन हित करती है, इसको निर्देशित कैथा मिलन मिलाप जाफेरी ने, लिखी गए थी मिलन मिलाप जाफेरी के दोरा, इसमें संगीत दिया था साजित की फोटोग्राफी पांच मार्स 2018 को शुरू हुई थी, या पंदरा अगर्स 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर 22 सिनमा घरो में रिली जूई थी, पचीस सो स्क्रीन पर शुरू हुई इस फिल्म को समिशकों से मिली चुली प्रतक्रिया मिली, और अक्छे कमार अपन नित्रीमा काक्ती की सपोर्ट ड्रामा कोल्ट से टकरा गई, फिर भी सत्मे जैते को दर्शकों ने खोब सराहा और A-rated फिल्म के शुरू आती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये, फिल्म बॉक्स अपस पर सफल रही और साल के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉली ब को मारता है, एक इमानतार पुलिस अदिकारी स्वांसरा थोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है, जब सरीर की गिंती बढ़ने लगती है, बीर एक पेंटर और चोकिदार है, जो भरष्ट पुलिस वालों को आग लगा कर मारता है, अपने पहंचान उजागर क ये बिना वाब रष्ट चारियों का सफाय करने के लिए जंता का समर्थन हासिल करता है, और सिखा नमक पहसुचिकस्च के साथ गनिश संबंद भी बनाता है, बढ़ती लासों की संख्या से चिंतित और अन पुलिस को भाईवित देखकर आयुक्त मनीश सुकला निहत्यारे को पकड़ने के लिए किमानदार अधिकारी सिवांस को बलाया, अब आज बदलने वाले अप्लिकेशन का उप्यों करते विए बीर सिवांस को फोन करता है, और एक भरष्ट अधिकारी को जान से मारने की धमकी देता है, सिवांस को बिश्वास दिलाया जाता है कि एक पलिस स्टेशन को निशाना बनाया गया है जबकि बीर एक पिट्रोल पंप पर लच्छित भरष्ट प्लिस वाले को लड़ता है और उसे मार डालता है अपनी गलती का एहसास होने पर सिवांस आगे की जान सुरू करता है और हत्या के पैटन को सत्य में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाच्छू वाई अच्छर से शुरू होने वाले एक स्टेशन से होता है सिवांस और उसकी टीम स्टेशन का पता लगाती है और निगरानी सुरू करती है लेकिन है हत्यार के प्रतिच्छा कर रहे है एक पुलिस वाले के रूप में परछन बीर पुलिस श्टेशन में परबेस करता है और एक भरष्ट पुलिस वाले को परताडित करता है निर्दोस संधेक्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है बीर खुद बाथरूम जाने का बहाना बनाता है और चुपके से कमरे में खुच जाता है अधिकारी को एक बार फिर आग लगा देता है साहरन बजने की आवा सुनकर सिवांस कमरे में आता है और दर्वाजा खोलते है एक भी स्पोर्ट की चपेट में आ जाता है बीर जाने में कामयाब हो जाता है और सिखा को डेट पर ले जाता है जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खुण से लटपत कर लिया और एक भरश्ट अधिकारी की पिटाई कर दी असूरा वह सर्बचनिक रूप से उसे मार देता है इसके बाद सि कि नोक पर पकड़ा हुआ पाता है सिवाएंस तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतांकित पूर्षों की पैंटिंग जो मारे गैदकारीों से मिलती जुलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिवांस बीर को आत्ब समरपड करने के लिए कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भाग खुद पर मिट्टी का तिल डालने और खुलासा करने के बाद सुवांस चौक जाता है कि उसने अपने पिता को फसाया क्योंकि उसने पुलिस बल में किसी को भी रिशुआत देने के आनमत नहीं दी थी बीर ने खुद को आतम सुरूपर करने का फैसला किया पहल इससे पहले कि सुखला ने भाईयों को खतम करने के लिए अपने पुलिस की से नको बलाया आगामी लड़ाई में बीर ने पुलिस कर्मियों को मार डाला और सुखला को किनारे कर दिया रुन रुकने के कई अनुरुदों के बाद एक अनुचिक सुखला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है हाला कि सुखला के सरीर पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को महसूस करना अभी भी बीता जा है और अपने पिता के पदक के पास एक माचिस पड़ी हुई है जिसमें लिखा है सत्ति में उजयते एक मरतववा बीर उसे जलाता है और सुखला को आगे लगा कर आग को आग लगा कर मार देता है सिवांस और सिखा तब बीर के पास जाते है जो सिवांस को उनके पिता दोरा सिखाई के सबहत सुनाने के लिए कहता है वो उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में हिबीर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म 15 अगर 2018 को भारती सुतंतरता दिवस के मौके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्षा कुमार की गोल्ड के साथ रिलीज हुई थी फिल्म के लिए संगी साजित वाजित तनिश बाग ची वर्चा कोली और आरको प्रबो मुखर जी दोरा रचित थे जबकि गी सबीर रहमत कुमार आरको प्रबो मुखर जी दानी साबरी और इकका दोरा लिखे गए थे बेगरांड इसकोर्शंजी से अधरी द्वारा रचित था फिलम का पहला गिर 1999 की फिलम सिर्फ तुम से दिल बर मोल रूप से अलकाय गिनिक द्वारा गया गया और नदेम सरोड दोरा रचित इस फिल्म के लिए तरेश भास की दोरा नेहा का कड़ दोरा एपूल गाना गया गया था धोरी बनुशाली और एका की आवाज में बनाया गया है यह 4 जुले 2008 को रिलीज किया गया था मध्यपुर्वी संगीत प्रभावों के साथ पुना कलपना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुरा फते ही ने बेली डांस किया यह गित गित के साथ सबी संस्क्रडो अर्बी भासा सहीत के साल लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के वाई यूटूब पर बिलियोन बीज इस पे इस गाने को मिले थे फिलम का दूसरा गित पानियोसा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था 12 जुले 2008 को रिलीज किया गया था जिसे 26 जुले 2008 को वाजित खान दौरा फिर से बनाय गया गया था 14 अंतिम की तेरे जिसा जिसे आरको प्रभू मखरजी और तुलसी दौरा गया गया था एक अगस्त को रिलीज किया था 2018 सांट्रेग एक अगस्त को टी सिरीज दौरा चारी किया गया था इसमें कुल चार गाने थे दिलबर, पानियों सा, तजदार ए हरम, तेरे जिसा जिसे गया था तरे जिस बाज की रोचक कोली, चाजित वाजित अरको ने सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद्ध कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक आपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजू, रेस्थिरी, गोल्ड और बागी टू के बाद, 2018 की पाँच ही सबसे बड़ी आपनर फिल्म रही 569.1 मिलियन हो गया था, भारत में फिल्म का अजिवन संग्रे 1082.1 मिलियन है, जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रे सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विदेश सी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी, सत्में जयत्य का बिस पापी सकल 1.08 बिलियन था जान अब्रहम और दिब्या खोसला कुमार के साथ मुकी भूंकानी भाने के बास्यूकल की पुष्ट की गई यह मिलन मिलाब जाफिरी द्वार निदेशित और भुषण कमार, करश्ण कमार, मोनिस्सा अडवानी, मधु भोजवानी और निखल अडवानी द्वार निर्मित होगी सत्में जयत्य टू सेर्शक्स यह 13 मैं 2020 को रिलीज होने वाली थी मिलन मिलाब जाफिरी ने सत्में जयत्य नामक फिलम उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता घिसीपटी कहानी और बासी हो चुके फारमूलों में जकड़ी सत्में जयते में मिलन निर्देशक और लेखा के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिलमें बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्में जैते में दोहराया गया है फिलम में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वह भरष्ट पलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पुलिस बिभाग में हलचल मत जाती है पुलिस इंस्पेक्टर सिवांज यानि मनोज बैचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वह इस पुलिस के दुस्मन को ढूड़ निकारे बीर को जब यह पते चलता है तो वह सिवांज को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात करता है और चुनेती देता है सिवांत के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वह उसको पकड़ने के करीब पहुंचाता है क्या वह बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्या क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते है कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यहाराज खुलता है कि बीर हत्या क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर द्वारदी के हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुसमन कावन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वह धेर सारे पुलिस आफ्सर की हत्या क्यों करता है ठीक है कि वा भरष्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिल्कुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धीरे धीरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है साहरे राम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुश कर वा अपना काम कर जाता है दूसरी वार सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वा असहाई ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बात भी गले नहीं उतरती क्यों वा अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बात डाल दी गई मिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा कि किसी भी तरह फायट सिन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादो का है सिन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है फाइट सीन एक्षन प्रेमियों को थोड़ा खुश कर सकते हैं हालाकि इन में कई उन्समिन में नई बात नहीं है लेकिन जोन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है जोन अबरहम का चेहरा पूरी फिल्में एक सा रहा कैसा भी सीन हो उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है लेकिन जब इमोशनल सीन आते हैं तो जोन की पॉल खुल जाती है मनोज बाजपरी अब एक जैसा बिने करने लगे हैं बागी टू का ही एकस्टन्ट सत्मे जैते में नजराता है नई हिरोएन आईसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक हिरोएन होना चाहिए आईसा का अब ने निरास जनक है सत्य में जयते के बारे में सत्य बात यही है कि इस से दूर ही रहा जाए तो अच्छा है किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अक्छो कमार और जोन अबरहम आप अक्रम सा साथ काम नहीं करते ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्षे की जिगा जौन के लेने के बाद से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है आकरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयच करम मसाला और हाउस फुल जैसी फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां च्छेक मार हौकी खलाड़ी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को भुनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुज बाजबी के पास सत्त में उत जायते थी इस फिल्म की कहानी बेहस्तरल है पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे करप्सन के आरोब में फश कर आतम हत्या करते देखने वाले वीर अनिजोन अबरहम का एक ही मकसद होता है पुलिस फोर्स में मौझूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना करप्ट पुलिस वालों को जिन्दा जला कर वो सत्ति की जीत करना चाहता है इस हत्यारे को रोकने के लिए DCP सुवां सिने मनुजबस भी को काम पर लगा जाता है और चूहे बिल्ली के इस खेल में कई पुलिस वालों की मौट के बाद जो होता है उसके लिए आपको ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा मिलन मिलाब जाफेरी पहले इस से पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्में बना चुके है ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका ये एक्सपरिमेंट हैरत करता है हाला कि देशबक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पर एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरास कैपे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौजूद है आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्सन सिनिमा को याद कर पाएंगे इस फिल्म में मौल प्लाट में एक्चर कुमार की फिल्म कबर इस बैक का हायंग और आपको दिखाए देगा लेकि क्योंकि मिलन को इस से पहले देश बक्ती फिल्म पराने का एक्सपरियंस नहीं है शुरुआती घंटे में फिल्म बिक्षरने लगती है फिल्म में नुरा फत्ही का दिल बरगाना अपना काम ठेक से करता है और इस गाने को वो सुपर हाट आउतार में है फिल्म का बेग्राउंड इसकौर भी फिल्म का साथ देता है लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है हाला कि जॉन और मनुज बाजपई की डालॉग शीटी बजाने लाइक है और फिर इस फिल्म में जॉन का मसा अमका मसलप और आपको कल के जिम के लिए प्रेर गता है मनुज बाजपई फिल्म में वही करते हैं जो करने में एक्सपर्ट हैं वो आपको बांध लेते हैं और कमजोर स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नहीं होने देते जहां जोन एकसन में हिट हैं मनोच बजब़ परिजेंस में ही कमाल कर देते हैं फिलम में डेब़्ू कर ही ऐसे सर्मा अच्छा भी ने गलती हैं और इपने कृदार में अच्छा काम करती हैं इस फिलम का सबसे बड़ा माइनिस पॉइंट है फिल्म की predictable कहानी हाला कि फिल्म एक मसाला entertainer है और अगर आपको परमाड़ वह अच्छी लगी थी तो ए फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हाला कि अगर आप logic cinema देखने वालों में से हैं तो ए फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेशान कर सकती है यह मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाब जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले किरप्सन पर वेश्ट है बीर अनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बेर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामयाब नहीं होती तो डी सीपी सिवांस यानि मनुच बाचपई को ये केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोशिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बेर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है डी सीपी सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस आपसर है जो killer के mind में चलने वाले plan को crack कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये script writer भी लगता भोल गये हैं इस film के साथ यही issue है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक point पर पहुँचने के बाद भटक जाती है film का subject outed है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते है फिल्म का direction और writing दोनों ही बहुत खराब है आप decide नहीं कर सकते कि दोनों में से ज़्यादा खराब क्या है फिल्म के director मिलाब जाफेरी ने ही कहानी लिखी है उनके सिगने से डालाग ने फिल्म को comedy बना दिया है serious scene में भी फिल्म के डालाग फ़नी लगते हैं फिल्म को seriously लेना impossible है जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार actor रहे हैं लेकिन heavy muscles और attitude के अलावा वो एक किसी चीज में involved नहीं लगते हैं वो इस्क्रीन पर कौन सा scene कर रहे हैं उन्हें इससे कोई मतलब नहीं लगता किलिंग से लेकर romance करते हुए उनके expression सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में heroine सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीज को साप करती है NGO में बच्चों को पढ़ाती है और पेंटिंग भी करती है ऐसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज बाजपेई ने अपने किरदार के साथ नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेकूपिया उनके सांदार अभिने पर भार नी पड़ती है अमरता खनविकर जिन्होंने सुवांस की पतनी का रोल किया है उनका रोल बहुत छोटा है पिलम में रोना फतेही का डांचिंग आइटम नमबर दिल पर अच्छा है इसके लवा आतिप असलम का पानियो सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अलबम का म्यूजिक भी सूधिंग है इस पिलम को देखर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जाना बरहम अब एक संथिलर सत्मय जायते के साथ हाजिर थे गुच्छे से भरा बैठा एक सक्स कैसे एकले दम पर करफशन के खिलाप लड़ता है इससे सत्मय जायते में दिखाने की कोशिस की गई है फिल्म की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मय जायते सतिता से मीलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिल्म को देखते हुए आपको कई बार सत्तर और असी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुवात में बीर एनी जाना बरहम एक पुलिस वाले को जिन्दा जला देता है और इस घर्णा के बाद ही फिल्म का प्लाट तेयार होता है ये फिल्म सिस्टम से लड़ते एक युवा की कहानी है जो करप्ट पुलिस वालों को ठीका आने लगाना चाहता है फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर आधारित है फिल्म में जौन अबरहम जिस किवदार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्शन में लिपता है वो इसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सिवांस यानि मनुज बाजप की लगती है फिल्म की कहानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लचर इसक्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते है फिल्म यथार्थ से दूर दिखाई देती है हालाकि जान कई एक्शन सिक्वेंस में परभावित करते हैं टायर फाड़ते हुए और बुरे लोगों की पिटाई करते हुए उन्होंने एक एंगरी एंग मैन की भूम का निभाई है मनोजबाच पे इस तरह के रोल्स पहले भी निभा चुके हैं और एक दड़र और अपने दंदार डायलाक से वे दर्शकों को बांद कर रखते हैं नियू कुमार आईसा सर्मा कैमरे पर काफी फिल्म परमाडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्छे कुमार की राह चलने वाले जोन अबरहम अब मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमा रहे हैं भारी डायलॉग डिलिबरी और एक्शन मसाला फिल्मे काफी पसंद हैं तो ये फिल्म एक बार देखी जा सकती है। के लिए परियोग में लाए गए स्टाइल को अच्छे तरीके से दर्शा आ गया है मुनुज बास पर एक बार फिर से दंदार एक्टिंग करते नजराते हैं वही एक्षन के लिए मसहूर जौन अबरहम पूरी तरह से किरदार में डूबे नजराते हैं मनिश चौधरी और कि वह लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफी नहीं होते उसमें हर तरह के मसाले सही मातरा में डाले जाने चाहिए इसलिए कमर्शिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही जरूरी है लंबे समय के बाद संपोड मसाला फिल्म सत्मे उजयते के रूम में द सत्य में जायते ऐसी हिंसक से भरी फिल्म है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते। कथित होरो और निजाना अबरहम हर कथित मुझरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है। वजह है कि भरष्टाचार का अरोप लगने पर उनके पिता ने ख भक्ती के कुछ पार्ट पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है। फिल्म के लिए भारी भरकम डालॉक्स लिखे गए हैं लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं। मनुझ बाजपई और जाना अबरहम के किरदार के लड़ाई को कहीं बहतर तरीके से दिखा जा सकता थ लेकिन इस क्रिप्ट इसमें फेल हो गई। सत्मे जैते इंतकाम और अच्छाई के सालो पुराने आइडिया को बेचने की कोशिश कर रही है। लेकिन इसका अतिनाटकी पर दरसन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है। जोन अबरहम के होने की वज़े से काफी भयान अखो जाता है। सच्छी है कि फिल्म की कहानी आज के समय में काफी परसंगीग है। लेकिन फिल्म में इस कहानी को कहने का तरीका सबसे इसे कमज़वर बनाता है। सत्मे जैते देशभक्ती और सोचल मैसेच देने में नाकामयाब रही है। लेकिन हाँ ये फि पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जारही लड़ाई पर आधारीत फिल्म सत्में जैते रिलीज हो गई थी फिल्म एक्षन से भरपूर थी फिल्म की सुरुआत तो अच्छी होती है ल जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके काड़ हुए आतम हत्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिंदिगी के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो ह पुलिस फोर्स में हो रहे करप्शन को मिटाना अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए बीर करप्शन कर रहे है पुलिस वालों को जिंदा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है डी सी पी सुआंसरी मनुजबाजबे की इंट्री और तब ही सुरू होता है लुका चिपी का ये खेल जॉन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं इस बार जॉन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेशन ही कर पाए हैं वह अगर बात करें मनुजबाजबे के तो हर बार की तरह है एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीत लेते हैं कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनुजबाजबे के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है फिल्म की एक्टिर साइसा सर्मा ने अपने किरदार को बाखोवी निभाया है डारेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत आच्छे चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आती है फिल्म के म्यूजब की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था इस गाने में नौरा फतेही का आतार लोगों को काफी पसंद आये था फिल्म के डालोग अच्छे लिखे गए थे खास करकि हम बात करें जौन अबरहम और मनुजब बास्परी की डालोग की तो आप कोशियर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन हैं तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है फिल्म के सबसे बड़ी कमी है इसकी कमजोर स्क्रेप्ट फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लगा सकते हैं अबरहम और बाजबे के बीच दूसरे सहियों को ये चिन हित करती है इसको निर्देशित के था मिलन मिलाब जाफेरी ने ये लिखी गए थी मिलन मिलाब जाफेरी के दोरा इसमें संगीत दिया था साजिद वाजिद और तनिस बाज की रोचक कोहली और को प्रभू मुखरजी में इसमें बेगराण मिजिक दिया था संजे चोधरी ने इस फिल्म का बज़र था 38 करोड रुपे और इसकी कमाई ही थी 110 करोड रुपे सत्में जेते के लिए मुख फोटोग्राफी 5 मार्ज 2018 को शुरू हुई थी या 15 अगर्ज 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर बैस्टुक सिनेमा घ्रोव मेरे लिजुई थी पचीस सो स्क्रीन पर सुरू हुई इस फिल्म को समिशकों से मिली जुली प्रतक्रिया मिली और अक्षे कमार अबनी तरीमा काक्ती की सपोर्ड ड्रामा कोल्ट से टकरा गई फिर भी सत्मे जैते को दर्शकों ने खोब सराहा और A-rated फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये फिल्म बॉक्स अफिस पर सफल रही और साल के सबसे जैदा कमाय करने वाली बॉलिबुट फिल्म के रूम में उभरी दुनिया भर में 1.10 बिलियन सत्मे जैते टू एक स्विकल 2021 में रिलीज किया गया था कहानी से तरक बीरेंद्र यानि बीर राथोड की है जो पुलिस अधकारियों को मारता है एक इमानदार पुलिस अधकारी स्वासरा थोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है जब सरेर की गिंती बढ़ने लगती है बीर एक पेंटर और चोकिदार है जो भरष्ट पुलिस वालों को आग लगा कर मारता है अपने पहँचान ओजागर किये बिना वाब रष्ट चारियों का सफाय करने के लिए जिंता का समर्थन हासिल करता है और सिखा नमक पहसुचिकस्च के साथ गनिश शंबंद भी बनाता है बढ़ती लासों की संखे से चिंतित और अन पुलिस को भाईवित देखकर आयक्त मनीश सुकला ने हथ्यारे को पकड़ने के लिए किमानदार अधिकारी सिवांस को बलाया अब आज बदलने वाले अप्लिकेशन का उप्योग करते भी बीर सिवांस को फोन करता है और एक बरस्ट अधिकारी को जान से मारने की धंकी देता है सिवांस को विश्वास दिला जाता है कि एक पुलिस स्टेशन को निशाना बने गया है जबकि बीर एक पिट्रोल पंप पर लच्छित भरष्ट पुलिस वाले को लड़ता है और उसे मार डालता है अपनी गलती का एहसास होने पर सिवांस आगे की जान सुरू करता है और हत्या के पैटर्न को सक्ति में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाचु वाई अच्छर से सुरू होने वाले एक इस्टेशन से होता है सिवांस और उसकी टीम स्टेशन का पता लगाती है और निगरानी सुरू करती है लेकिन वे हत्यार के परतिच्छा कर रहे हैं एक पलिस वाले के रूम में परच्छन बीर पलिस स्टेशन में परबेश करता है और एक भरष्ट पुलिस वाले को परतारित करता है निर्दोस संदिक्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है और पुलिस वाले को जलता हुआ देखने के लिए इस टेशन पहुंचता है बीर भागनी में सफल हो जाता है और बाद में सिवांस को उसके घर पर मि बिर बाथरूम में लोडता है, खुद को घाल पाता है, और पीछे से हत्यारे दौरा हमला किये जाने का नाटे करता है, बाद में सिवांस सभी भरष्ट पुलिस कर्मियों के एक सुरचित घर में एक ट्ठा करता है, लेकिन बिर इसे जलाने में कामयाब हो जाता है, और शिख एक भरष्ट अधिकारी की पिटाई कर दी, असूरा वह सर्बचनिक रूप से उसे मार देता है, इसके बाद सिवांस उसका पीछा करता है, लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू की नोक पर पकड़ा हुआ पाता है, सिवांस तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतंकित पुल्सो बीर में उसी अस्तान पर बिलाया जहां उसके पिता की मरती हुई थी, शूकला की बेटी होने के खुलासा करने वाली सिखा बीर की हिरासत में है, बीर दोरा शूकला दोरा खुद पर मिट्टी का तेल डालने और खुलासा करने के बाद सिवांस चौक जाता है कि उसने अप आगामी लड़ाई में बीर ने पुलिस कर्मियों को मार डाला और सुकला को किनारे कर दिया रून रूकने के कई अनुरुधों के बाद एक अनुक्षिक सिवान सुकला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है हलागि सुकला के सरीर पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को महसूस करना अभी भी बीता जा है और अपने पिता के पदक के पास एक माचिस पड़िवी है जिसमें लिखा है सत्त्य में उजयते एक मरतववा बीर उसे जलाता है और सुखला को आगे लगा कर आग को आग लगा कर मार देता है सिवांस और सिखा तब बीर के पाह जाते हैं जो सिवांस को उनके पिता दोरा सिखाई के सबहत सुनाने के लिए कहता है वो उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में ही बेर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म 15 के 2008 को भारती सुतंतरता दिवस के मौके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्चा कुमार की गोल्ड के साथ रिलीज हुई थी जिसे भारत में 25 सु स्क्रीन पर रिलीज किया गया था पानियोसा और तज़दार ए हराम गाने रिलीज से पहले ही हिट हो गये थे जबकि दिलबर साल का ब्लॉक बास्टर गेत बन गया था फिल्म के लिए संगीज साजिद वाजिद तनिश बागची रुचक कोहली और आरको प्रबो मुखर जी दोरा रचित थे दिलबर मोल रूप से अलकाय गिनिक दोरा गया गया और नदिम सरोड दोरा रचित इस फिल्म के लिए तनिश बास्ट की दोरा निहा का कड़ दोरा पूल गाना गया था दोरी बनुशाली और एकका की अवाज में बनाया गया है यह चार जुले 2018 को रिलीज किया गया था मध्यपुर्वी संगीत प्रभावों के साथ पुना कलपना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुरा फतेही ने बेली डांस किया यह गित गित के साथ सबी संस्क्रडो अर्भी भासा सही थे किसा लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के बार यूटूब पर बिलियन बीच इस पे इस गाने को मिले थे फिल्म का दूसरा गित पानियोसा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था 12 जुलाई 2018 को रिलीज किया गया था मुल्ग रुप से साबरी बदर दोरा रिचित और गया गया था जिसे 26 जुलाई 2018 को वाजित खान दोरा फिर से बनाया गया और गया था 14 जुलाई जिसे आरको प्रभू मखरजी और तुलसी दोरा गया गया था 1 अगस्त को रिलीज किया था 2018 सांट्रेग 1 अगस्त 2018 को टी सिरीज दोरा चारी किया गया था इसमे कुल 4 गाने थे दिलबर पानियोसा तजदार ए हरम तेरे जिसे गया था सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद्ध कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक आपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजू, रेस्थिरी, गोल्ड और बागी 2 के बाद 2018 की पांच ही सबसे बड़ी ओपनर फिल्म रही अगले चार दिनों में इसने भारत में करम सा 79.2 मिलियन, 19.3 मिलियन और 19.218 करोड और 10.26 करोड का सुद्ध संग्रह किया जिसने कुल ओपनिंग की 569.1 मिलियन हो गया था भारत में फिल्म का अजिवन संग्रह 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रह सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विदेशी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी सत्मिजयत्य का विसपापी सकल 1.08 बिलियन था जान अब्रहम और दिव्या खोशला कुमार के साथ मोखी भूंकानी भाने के बास्युकल की पुष्ट की गई यह मिलन मिलाब जाफिरी द्वारनी देशित और भुशल कुमार करशल कुमार मोनिस्सा अडवानी मधु भोजवानी और निखल अडवानी द्वारनी द्वारनी रमित होगी सत्मिजयत्य टू सेर्शक्स या 13 मई 2021 को रिलीज होने वाली थी अपरेल 2021 तक COVID-19 मामलों में प्रद्धी के काड़ फिल्म की रिलीज की तारिक को इस्तगित कर दिया गया फिल्माकिका 25 नॉमबर 2021 को रिलीज हुई मिलन मिलाब जाफिरी ने सत्मिजयत्य नामक फिल्म उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता घिसी पिटी कहानी और बासी हो चुके फार्मूलों में जकड़ी सत्मिजयत्य में मिलर निर्देशक और लेखक के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिल्में बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्मिजयत्य में दोहराय गया है फिल्म में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा ना गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वा भरष्ट पलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पलिस विभाग में हलचल मत जाती है पलिस इंस्पेक्टर सिवांज यानि मनुज बाचपई को जिम्यदारी दी जाती है कि वा इस पलिस के दुस्मन को ढूड निकाले बीर को जब यह पते चलता है तो वा सिवांज को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात कलता है और चुनेती देता है सिवांज के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वा उसको पकड़ने के करीब पहुन जाता है क्या वा बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्याओं क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते हैं कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यह राज खुलता है कि बीर हत्याओं क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर द्वारादी के हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुस्मन कौन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वा धेर सारे पुलिस आफसर की हत्य क्यों करता है ठीक है कि वा भरष्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिल्कुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धिरे धिरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है सार्याम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुश कर वा अपना काम कर जाता है दूसरी वार सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वा असहाई ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बाद भी गले नहीं उतरती क्यों वा अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बाद डाल दी गई मिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा की किसी भी तरह फाइट सीन डाले जाएं उन्हें स्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादों का है सीन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है फाइट सीन एक्षन प्रेमियों को थोड़ा खुश कर सकते हैं हाला कि इन में कई उन्समिन में नई बात नहीं है लेकिन जौन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है जौन अबरहम का चेहरा पूरी फिल में एक सा रहा कैसा भी सीन हो उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है लेकिन जब इमोशनल सीन आते हैं तो जौन की पौल खुल जाती है मनोज बाजपरी अब एक जैसा भिने करने लगे हैं बागी टू का ही एक्स्टंट सत्मे जैते में नजराता है नई हिरोएन आइसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक हिरोएन होना चाहिए आइसा का अब ने निरास जनक है सत्मे जैते के बारे में सत्मे बात यही है कि इससे दूर ही रहा जये तो अच्छा है किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे अच्छुक्मार और जर्ण अबरहम आप अकरमसा साथ काम नहीं करते ऐसा माना जाता है कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्षे की जिगा जौन के लेने के बाद से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है आकरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयच करम मसाला और हाउस फुल जैसी फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां च्छेक मार हौकी खलाड़ी और कोचे तपंदास की बाइपिक के साथ 15 अगस्त को भुनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुजबाजबी के पास सत्त में उत जायते थी इस फिल्म की कहानी बेहसरल है पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे करप्सन के आरोब में फस कर आतम हत्या करते देखने वाले वीर अनिजबाजबरहम का एक ही मकसद होता है पुलिस फोर्स में मौज़ूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना करप्ट पुलिस वालों को जिन्दा जला कर वो सत्त की जीत करना चाता है इस हत्यारे को रोकने के लिए डी सी पी सुवां सिने मनुजबास भी को काम पर लगा जाता है और चूहे बिल्ली के स्खेल में कई पुलिस वालों की मौत के बाद जो होता है और इसके लिए आपको ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा मिलन मिलाब जाफेरी पहले इस से पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्में बना चुके है ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका एक्सपर्मेंट हैरत करता है हाला कि देशबक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पर एल ओसी कारगिल, नामसवाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरा स्काइपे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौजूद है आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्सन सिनिमा को याद कर पाएंगे इस फिल्म में मौल प्लाट में एक्सपर्ट कुमार की फिल्म कबर इस पैक का हायंग और आपको दिखाए देगा लेकिन क्योंकि मिलन को इस से पहले देश बक्ती फिल्म पराने का एक्सपरियंस नहीं है शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है फिल्म में नुरा फतेही का दिल बरगाना अपना काम ठीक से करता है और इस गाने को वो सुपर हाट आउतार में है फिल्म का बेग्राउंड इसको और भी फिल्म का साथ देता है लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है हाला कि जॉन और मुनुज बाजपई की डालोग शीटी बजाने लाइक है और फिर इस फिल्म में जॉन כा मसा अमका मसलप और आपको काल की जिम के लिए प्रेर करता है मौनुज बाजपई फिल्म में वही करते हैं जो करने में एक्सपर्ट हैं वो आपको बांध लेते हैं और कंजोर स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नहीं होने देते टेबल कहानी, हाला कि फिल्म एक मसाला इंटर्टेनर है और अगर आपको परमाड़ू अच्छी लगी थी तो ये फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हाला कि अगर आप लॉजिक सिनेमा देखने वालों में से हैं तो ये फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेशान कर सकती है ये मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है फिल्म सत्न में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाप जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर वेश्ट है बीरनी जौन अबरहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बेर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामयाब नहीं होती तो DCP सिवांस यानि मनुजबास पर ये केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोशिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बेर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है DCP सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस वापसर है जो किलर के माइंट में चलने वाले प्लैन को क्रै कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये स्क्रिप्ट राइटर भी लगता भोल गये है इस फिल्म के साथ यही इसू है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक पुएंट पर पहुँचने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटेड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते है फिल्म का डारेक्षन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब है आप डिशाइड नहीं कर सकते कि दोनों में से ज़्यादा खराब क्या है फिल्म के डारेक्टर मिलाब जाफेरी ने ही कहानी लिखी है उनके सिगनेसर डालाग ने फिल्म को कॉमेडी बना दिया है सीरियस सीन में भी फिल्म के डालाग फ़नी लगते हैं फिल्म को सीरिसली लेना इंपॉसबल है जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार एक्टर रहे हैं लेकिन हैबी मसल्स और एक्टिट्यूड के अलावा वो किसी चीज में इन्वाल्ब नहीं लगते हैं वो स्क्रीन पर काउन सा सीन कर रहे हैं उन्हें इससे कोई मतलब नहीं लगता किलिंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्स्प्रेशन सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में हिर्वाइन सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीज को साप करती है NGO में बच्चों को पढ़ाती है और पेंटिंग भी करती है आईसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज बाजपे ने अपने किरदार के साथ नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेखूपिया उनके सांदार अभिने पर भार निपड़ती है अमरता खनविकर जिन्होंने सिवांस के पतनी का रोल किया है उनका रोल बहुत छोटा है पिल्म में रोना फतेही का डांसिंग आटम नमबर दिल पर दिल पर अच्छा है इसके लवा आतिप असलम का पानियों सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अलबम का मेजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देखर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जोनो बरहम अब एक संथिलर सत्मय जैते के साथ हाजिर थे फिल्म की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मय जैते सत्ता से मीलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिल्म को देखते हुए आपको कई बार सत्तर और असी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुवात में बीर एनी जोन अबरहम एक पुलिस वाले को जिन्दा जला देता है और इस घड़ना के बाद ही फिल्म का प्लाट तेयार होता है ये फिल्म सिस्टम से लड़ते एक युवा की कहानी है जो करप्ट पुलिस वालों को ठीका आने लगाना चाहता है फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर आधारित है फिल्म में जोन अबरहम जिस किरदार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्शन में लिपत है वो इसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सिवांस यानि मनुज बासपई को दिया जाता है सुतंजरता दिवस के दिन रिलीज होने वाली इस फिल्म में देश भक्ती के कई पार्ट पढ़ने को मिलते हैं बुराई पर अच्छाई की जीत जैसे बरसो पुराने कांसेप्ट को बेचनी की कोशिश में ये फिल्म बेहद नाटकी लगती है फिल्म की कहानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लजर, स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते है फिल्म यथार्ट से दूल दिखाए देती है हालाकि जॉन कई एक्षिन सिक्वेंस में परभावित करते हैं टायर फारते हुए और बुरे लोगों की पिटाई करते हुए उन्होंने एक एंगरी एंग मैन की भूम का निभाई है मनोजबाज पे इस तरह के रोल्स पहले भी निभाच चुके हैं और एक दढ़र और अपने दंदार डालाक से वे दर्शकों को बांध कर रखते हैं न्यू कुमार आईसा सर्मा कैमरे पर काफी कॉन्पिटन नजराई हैं फिल्म परमाडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्षे कुमार की राह चलने वाले जोन अबरहम अब मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमा रहे हैं भारी डायलॉग डिलिबरी और एक्षन मसाला फिल्में काफी पसंद हैं तो ये फिल्म एक बार देखी जा सकती है फिल्म की कहानी सामान है समवादो को काफी दमदार तरीके से लिखा गया है जिसकी वज़े से कहानी सुनते वक्त सिल्स लेवार घटना देखना दिल्चस्प हो जाता है फिल्म का एक्षन जबरदस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्षन और समवादो को दर्शा आ गया है उसी तरह का फ्लेवर फिल्म में भी देखने को मिलता है जोन अबरहम और मनुजबाजबे के बीच चोर सिपाही वाली कहानी बड़े अच्छे तरीके से ज़स्ती है फिल्म का बैग्राउंड स्कोर बढ़िया है मनिश चोधरी और आईसा सर्मा का काम भी सहज है हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पराधरित फिल्में बॉक्स अफिस पर लगातार च्छाई रही लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गए कि वे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफी नहीं होते उसमें हर तरह के मसाले सही मातरा में डाले जाने चाहिए इसलिए कमर्शिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही जरूरी है लंबे समय के बाद संपोड मसाला फिलम सत्मे जयते के रूम में दर्शकों के सामने आई है इसमें एक्सन के लिए जौन अबरहम है अब इने के लिए मनोजबास पे ही है आईटम सांग के लिए नूरा फते ही हैं और भरष्टाचार को मिटाने का भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है सत्मे जयते ऐसी हिंसक से भरी फिलम है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते कथित होरो और निजाना अबरहम हर कथित मुझरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है वजह है कि भरष्टाचार का अरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर केरोसिन डाल कर आग लगा ली थी यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है सिर्फ हिंसा की भरमार है पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ पार्ट पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है फिल्म के लिए भारी भरकम डालॉक्स लिखे गए हैं लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं मनुज बाजपी और जान अबरहम के किरदार के लड़ाई को कहीं बहतर तरीके से दिखा जा सकता था लेकिन इस क्रिप्ट इसमें फेल हो गई सत्मे जयते इंतकाम और अच्छाई के सालो पुराने आइडिया को बेचने की कोशिश कर रही है लेकिन इसका अतिनाटकी परदर्सन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जोन अबरहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे एक्षन के पेच्छा कर सकते हैं लेकिन कभी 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 या कापी भाया नग हो जाता है सच्या है कि फिल्म की कहानी आज के समय में कापी परसंगीग है लेकिन फिल्म में इस कहानी को बहने का कहने का तरीका सबसे इसे कमजोर बनाता है सत्मय जयते देश भक्ती और सोचल मैसेज देने में नाकामयाब रही है लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है आज भी एक बड़ी और्टेन्स मसाला फिल्मों पर अपनी जेब ढीली करती है इसके लवा लंबे विकेंट का फायदा भी इस फिल्म को मिलेगा ऐसे में यदि आप मसाला एंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जारही लड़ाई पर आधारित फिल्म सत्त में जयते रिलीज हो गई थी फिल्म एक्षन से भरपूर थी फिल्म की सुरुआत तो अच्छी होती है लेकिन इंटरॉल के बाद ये फिल्म आपको बोजिल महसूस होने लगती है फिल्म की कहानी बिखर जाती है और फिल्म अपने पॉइंट से भटक जाती है फिलम की कहानी बहुत ही सिंपल है बीर एनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारड़ हुए आतम हत्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिंदिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्सन को मिटाना अपने इस मकसर को पुरा करने के लिए बीर करप्सन कर रहे पुलिस वालों को जिन्दा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है DCP स्वांसनी मनुजबाजबे की इंटरी और तब ही सुरू होता है लुका छिपी का ये खेल जॉन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं इस बार जॉन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेस नहीं कर पाए है वह अगर बात करें मनुजबाजबे के तो हर बार की तरह एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीत लेते हैं कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनुच बाजबे के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है फिल्म की एक्टरिस आईसा सर्मा ने अपने किरदार को बाखो भी निभाया है डारेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत अच्छे चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आती है फिल्म के मुजिक की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था इस गाने में नुरा फत्रही का आउतार लोगों को काफी पसंदाय था फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे खास करके हम बात करें जौन अबरहम और मनुज बास्परी के डालॉग की तो आप को सिर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन हैं तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है फिल्म के सबसे बड़ी कमी है इसकी कमजोर स्क्रेप्ट फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लगा सकते हैं कि अगले सीन में क्या होने वाला है सत्मय जते मिलाब मिलन जाफेरी दोरा लिखित और निर्देशित 2018 की भारती हिंदी भांसा की एक्षन थिल्र फिल्म है टी सीरीज दोरा निर्मित और बितरित फिल्म सूट आट वाडला जोकी 2013 में आई थी के बाद जोन अबरहम और बाजबे के बीच दूसरे सहियों को ये चिन हित करती है इसको निर्देशित कैथा मिलन मिलाब जाफेरी ने लिखी गए थी मिलन मिलाब जाफेरी के दोरा इसमें संगीत दिया था साजिद वाजिद और तरिश बाज की रोचक कोहली और को प्रभू मुखरजी में इसमें बेगराण मुजिक दिया था संजे चौधरी ने इस फिल्म का बज़र था 38 करोड रुपे और इसकी कमाई हुँ थी 110 करोड रुपे सत्मे जैते के लिए मुख फोटोग्राफी 5 मार्ज 2018 को शुरू हुई थी या 15 अगर्ज 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर 22 सिनिमा घरो मेरे लिज़ हुई थी पचीस सो स्क्रीन पर शुरू हुई इस फिल्म को समिशको से मिली चुली प्रतक्रिया मिली और अक्षे कमार अपनी तरीमा काक्ती की चपोर्ट ड्रामा कोल्ट से टकरा गई फिर भी सत्मे जैते को दर्शकों ने खुप सराहा और एरेटेट फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये फिल्म बॉक्स अफिस पर सफ़र रही और साल के सबसे ज़्यादा कमाय करने वाली बॉली बुट फिल्म के रूम में उभरी दुनिया भर में 1.10 बिलियन सत्मे जैते टू एक स्विकल 2021 में रिलीज किया गया था कहानी सतरक बीरेंद्र यानि बीर राथोड की है जो पुलिस अधकारियों को मारता है एक इमानदार पुलिस अधकारी स्वांस राथोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है जब सरेर की गिंती बढ़ने लगती है बीर एक पेंटर और चोकिदार है जो प्रेचारियों का सफाय करने के लिए जिंता का समर्थन हासिल करता है और सिखा नमक पहसुचिकस्च के साथ घनिश संबंद भी बनाता है बढ़ती लासों की संखेस चिंतित और अन पुलिस को भाईवित देखकर आयुक्त मनीश सुकला निहत्यारे को पकड़ने के लिए क मांदार अधिकारी सिवान्स को बलाया आज बदलने वाले अपलीकेशन का प्योगरते विए बेर सिवान्स को फोन करता है और एक भरेष्ट रिखकरी को जान से मारने की धमकी देता है सिवान्स को बिस्वास दिला जाता ह। कि एक पुलिस स्टेशन को निसाना बने गया है जबकि बीर एक पिट्रोल पंप पर लच्छित भरष्ट पुलिस वाले को लड़ता है और उसे मार डालता है अपनी गलती का एहसास होने पर सिवांस आगे की जांश शुरू करता है और हत्या के पैटन को सत्य में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाच्छ वाई अच्छर से सुरू होने वाले एक स्टेशन से होता है सिवांस और उसकी टीम स्टेशन का पता लगाती है और निगरानी सुरू करती है लेकिन वे हत्यारे के प्रतिच्छा कर रहे हैं एक पुलिस वाले के रूप में परचन बीर पुलिस स्टेशन में परबेश करता है और एक भरश्ट पुलिस वाले को परताडित करता है निर्दोस संदेक्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है और पुलिस वाले को जलता हुँआ देखने के लिए इस स्टेशन पहुंचता है बीर भागने में सफल हो जाता है और बाद में सिवانस को उसके घर पर मिलता है जहामें दोनों भाई होने का खुला सा करते हैं बीर और सिवांस अस्पताल जाते हैं जहां चला हुआ अधिकारी जिन्दा पाय जाता है बीर खुद बाथरूम जाने का बहाना बनाता है और चुपके से कमरे में खुच जाता है अधिकारी को एक बार फिर आग लगा देता है साहरन बजने की आवास उनकर सिवांस कमरे में आता है और दर्वाजा खोलते हैं एक भी स्पोर्ट की चपेट में आ जाता है बीर बाथरूम में लोटता है खुद को घाल पाता है और पीछे से हत्यारे द्वारा हमला किये जाने का नाटे करता है बाद में सुवान सभी भरष्ट पुलिस कर्मियों को एक सुरचित घर में कठा करता है लेकिन बीर इसे जलाने में कामयाब हो जाता है और शिखा को डेट पर ले जाता है जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खून से लटपत कर लिया और एक भरष्ट अधिकारी की पिटाए कर दी असूरा वह सर्पचनिक रूप स उसे मार देता है इसके बाद सिवांस उसका पीछा करता है लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू की नोक पर पकड़ा हुआ पता है सिवांस तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतंकित पुर्सों की पेंटिंग जो मारे गैदकारियों से मिलती जलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिवांस बीर को आत्प समर पड़ करने के लिए कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भागने में सफल हो जाता है कमिशनर सुकला के साथ सिवांस को बीर में उसी अस्तान पर बिलाया जहां उसके पता की मलती होई थी शुकला की बेटी होने के खुला सा करने वाली सिख़ा बीर की हिरासत में है। बीर दोरा सुकला दोरा खुद पर मिट्टी का तिल डालने और खुलासा करने के बाद सुवांस चौक जाता है कि उसने अपने पिता को फसाया क्योंकि उसने पुलिस बल में किसी को भी रिसुआत देने के आनमत नहीं दी थी। बीर ने खुद को आतम रुद्धों के बाद एक अनिचुक सुवांस सुकला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है। हलाकि सुकला के सरीर पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को महसूस करना अभी भी बीता जा है। और अपने पिता के बदक के पास एक माचिस पड़ी हुई है जिसमें लिख दोरा सिखाई की सफ़त सुनाने के लिए कहता है। वह उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में ही बीर सिवांस की बाहों में मर जाता है। यह फिल्म पंद्रा के 2008 को भारती सुतंतरता दिवस के मौके पर रिलीज हुई थी। यह फिल्म अक्षा कुमार की गोल्ड के फिल्म के लिए संगीज साजीद वाजीत तनिश बाग ची वुचक कोहली और आरको प्रबो मुखर जी दोरा रचित थे। जबकि गीज सबीर रहमत कुमार आरको प्रबो मुखर जी दानी साबरी और इक्का दोरा लिखे गये थे। बैगरॉंड इसकोर संजी सोधरी दोरा रचित था। फिल्म का पहला कि 1999 की फिल्म सिर्फ तुम से दिलबर मोल रूप से अलकाय गिनिक दोरा गया गया और नदेम सरोड दोरा रचित इस फिल्म के लिए तनिश बास की दोरा निहा का कड़ दोरा पूल गाना गया था। धोरी बनुशाली और इका की आवाज में ब भी भासत सही थे कि सार लोग प्री हो गया। एक से अधिक प्राप्त करने के बार यूटूब पर बिलियन बीच इस पे इस गाने को मिले थे। फिल्म का दूसरा गित पानियो सा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था। बारा जुलाई 2018 को रिलीज किया गया मुलूप से साबरी बदर दौरा रिचित और गया गया था। जिसे 26 जुली 2018 को वाजित खान दौरा फिर से बनाया गया गया था। सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद्ध कमाई की। इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक ओपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया। संजू, रेस्थिरी, गोल्ड और बागी टू के बाद 2018 की पांची सबसे बड़ी ओपनर फिल्म रही। अ 569.1 मिलियन हो गया था। भारत में फिल्म का अजिवन संग्रे 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रे सामिल है। इसने अपने पूरे दोर में विदे सी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी। सत्मे जैते का 20 पापी सकल 1.08 बिलियन था। जेसित और भुषण कुमार, करश्ण कुमार, मोनिस्सा अडवानी, मधु भोजवानी और निखल अडवानी द्वार निर्मित होगी। सत्मे जैते टू सेर्शक्स जया 13 मैं 2021 को रिलीज होने वाली थी। अपरेल 2021 तक कोविद 19 मामलों में प्रद्धी के कार्ड फिल्म की रिलीज की तारिक को इस्तगित कर दिया गया। फिल्मा की का 25 नॉमबर 2021 को रिलीज होई। फिल्में बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था। पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी। बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं। यही सब सत्मे जैते में दोहराय गया जो पहले कभी देखा ना गया हो। बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है। वह भरष्ट पुलिस कर्मी को चुन-चुन कर जला देता है। पुलिस बिभाग में हलचल मत जाती है। पुलिस इंस्पेक्टर सिवान यानि मनुच बाचपई को जिम्मेदारी दी जात है कि वह इस पुलिस के दुस्मन को ढूड़ निकारे। बीर को जब यह पते चलता है तो वह सिवान्स को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात करता है और चुनेती देता है। सिवान्स के साथ एक सूत्र लगता है जिससे वह उसको पकड़ने के करीब पहुंच जाता है कि वह बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्याओं क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते हैं। कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यहाराज खोलता है कि बीर हत्याओं क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर दोरा दी गई हत्याओं में कोई connection नजर नही इन बातों को जोडने की कोशिस की है वो बिल्कुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है। सुरवात में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धीरे धीरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है औ दूसरी वर सिवांस को काबिल पुलिस आपसर दिखाय गया है लेकिन वह असहाई ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बात भी गले नहीं उतरती क्यों वह अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इ पिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा कि किसी भी तरह फायट सीन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाया जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादों का है सीन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है फायट सीन एक्षन प् में तो वह चल जाता है लेकिन जब इमोशनल से नाते हैं तो जोन की पॉल खुल जाती है मनुज बाजपरी अब एक जैसा विने करने लगे हैं बागी टू का ही एक्स्टेंट सत्मे जयते में नजराता है नई हिरोएन आईसा सर्मा को सिर्फ इसलिए रखा गया कि फिल्म में एक खिरोएन होना चाहिए आईसा का अब इने निरास जनक है सत्मे जयते के बारे में सत्वात एही है कि इससे दूर ही रहा जाए तो अच्छा है किसी जमाने में दो अच्छे दोष्ट रहे अक्षोकमार और जोनर अबरहम आपकरम सा साथ काम नहीं करतें ऐसा माना जाता ह कि विल्कम फ्रंचाइजी में अक्षे की जगा जौन के लेने के बाद से दोनों के बेच कुछ ठीक नहीं है आखरी बार फिल्म डिसूम में एक सा नजर आये दोनों कलाकार देसी बॉयज करम मसाला और हाउस फुल जैसी फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे जहां च्छेक मार हांके खिलाड़ी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को बनाने के लिए मैदान में उतरे थे वही जौन अबरहम और मनुज बाजबी के पास सत्त में उत जायते थी इस फिल्म की कहानी बेहस्तरल है पुलिस में काम करने वाले अपने पिता को जूटे करप्सन के आरोब में फश कर आतम हत्या करते देखने वाले वीर अनिजोन अबरहम का एक ही मकसद होता है पुलिस फोर्स में मौझूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना करप्ट पुलिस वालो को जिन्दा जला कर वो सत्ति की जीत करना चाता है इस हत्यारे को रोकने के लिए डिसे पी सुआ सिने मनजबजभी को काम पर लगा जाता है और चुहे बिली के स्खिल में कई पुलिस वालों की मोत के बाद जो होता है उसके लिए आपको ये फिल्म देखे तो ज़्यादा बेतर रहेगा मिलन मिलाब जाफेरी पहले इस से पहले मस्ती, क्रेंड मस्ती और एक बिलन जैसी फिल्में बना चुके हैं ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका एक्सपर्मेंट हैरत करता है हाला कि देशबक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पर एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरा स्काइपे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौजूद है आप इस फिल्म को देखेंगे तो आप 90's के एक्सन सिनिमा को याद कर पाएंगे इस फिल्म में मौल प्लाट में एक्सर कुमार की फिल्म कब्बर इस पैक का हायंग और आपको दिखाए देगा लेकि क्योंकि मिलन को इस से पहले देश भक्ती फिल्म पराने का एक्स्पिरियंस नहीं है शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है फिल्म में नुरा फतेही का दिल बरगाना अपना काम ठेक से करता है और इस गाने को वो सुपर हिट अवतार में है फिल्म का बेग्राउंड इसकौर भी फिल्म का साथ देता है लेकिन बार बार एक ही संदेश हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है हाला कि जॉन और मनुजबाजपई की डालाग शीटी बजाने लाइक है और फिल्म में जॉन का मसल पार आपको कल के जिम के लिए प्रेयर करता है मनुज बाजपई फिल्म में वही करते हैं जो करने में एक्सपर्ट हैं वह आपको बाンドH लेते हैं और कंजोर स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नहीं होने देते जहां जॉन एक्षन में हिट हैं मनुज बजबे परिजन्स में ही कमाल कर देते हैं फिल्म में डेबू कर ही ऐसा सर्मा अच्छा भी ने करती हैं और इपने किरदार में अच्छा काम करती हैं इस फिल्म का सबसे बड़ा माइनिस पॉइंट है फिल्म की प्रिडिक्टेबल कहानी हाला कि फिल्म एक मसाला इंटर्टेनर है और अगर आपको परमाड़ अच्छी लगी थी तो ए फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हाला कि अगर आप लाजिक सिनेमा देखने वालों में से हैं तो ए फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेशान कर सकती है यह मारधार से भरपूर एक एक्षन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाब जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर वेश्ट है बीर अनी जौन अब्रहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बेर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामयाब नहीं होती तो DCP सिवांस यानि मनुजबास पर ही को ये केस दिया जाता है सिवांस किलर को पकड़ने की कोसिस करता है और किलर उसकी नाक के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बेर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है DCP सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस उपसर है जो किलर के माइंड में चलने वाले प्लैन को क्रे कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये इस क्रिप्ट राइटर भी लगता भोल गये है इस फिल्म के साथ यही इसू है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक पुएंट पर पहुँचने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटेड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते है फिल्म का डिरेक्शन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब है आप डिशार्ट नहीं कर सकते कि दोनों मेंसे ज़्यादा खराब क्या है फिल्म के डिरेक्टर मिलाब जाफेरी ने ही कहानी लिखी है उनके सिगनेशर डालाग ने फिल्म को कॉमेडी बना दिया है सीरियस सीन में भी फिल्म के डालाग फ़नी लगते हैं फिल्म को सीरिसली लेना इंपॉस्बल है जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार एक्टर रहे हैं लेकिन हैबी मसल्स और एक्टिट्यूड के अलावा वो किसी चीज में इन्वाल्ब नहीं लगते हैं वो स्क्रीन पर कौन सा सीन कर रहे हैं उन्हें इससे कोई मतलब नहीं लगता किलिंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्सप्रेशन सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में हिरोईन सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीच को साप करती है NGO में बच्चों को पढ़ाती है और पेंटिंग भी करती है आईसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज बाजपेई ने अपने किरदार के साथ नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेवकूपिया उनके सांदार अभिने पर भार दिपरती है अमरता खनविकर जिन्होंने सुवांस की पतनी का रोल किया है उनका रोल बहुत छोटा है पिल्म में रोना फतेही का डांचिंग आटम नमबर दिल पर दिल पर अच्छा है इसके लवा आतिप असलम का पानियों सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अलबम का मीजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देखकर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जोन अबरहम अब एक संथिलर सत्मय जैते के साथ हाजिर थे फिल्म की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मय जैते सत्यता से मीलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिल्म को देखते भी आपको कई बार सत्तर और असी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुआत में बीर एनी जोन अबरहम एक पुलिस वाले को जिन्दा जला देता है और इस घर्णा के बाद ही फिल्म का प्लाट तेयार होता है ये फिल्म सिस्टम से लड़ते एक युवा की कहानी है जो करप्ट पुलिस वालों को ठीका आने लगाना चाहता है फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर आधारित है फिल्म में जोन अबरहम जिस किरदार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्सन में लिपत है उसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सिवांस यानि मनुज बाजपई को दिया जाता है सुतंजरता दिवस के दिन रिलीज होने वाली इस फिल्म में देश भक्ती के कई पार्ट पढ़ने को मिलते हैं बुराई पर अच्छाई की चीत जैसे बरसो पुराने कांसेप्ट को बेचनी की कोशिश में ये फिल्म बेहद नाटकी लगती है फिल्म की कहानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लेचर, स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते है फिल्म यथार्ट से दूल दिखाई देती है हलाकि जॉन कई अक्षिन सिक्वेंस में परभावित करते हैं टायर फाड़ते हुए और बुरे लोगों की पिटाई करते हुए उन्होंने एक एंगरी एंग मैन की भूम का निभाई है मनोजबाच पे इस तरह के रोल्स पहले भी निभाच चुके हैं और एक दढ़र और अपने दंदार डायलाग से वे दर्श्कों को बांध कर रखते हैं न्यू कुमार आईसा सर्मा कैमरे पर काफी कॉन्पिटन नजराई हैं फिल्म पर माडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्षे कुमार की राह चलने वाले जोन अबरहम अब मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमा रहे हैं भारी डायलाग डिलिबरी और एक्षन मसाला फिल्मे काफी पसंद हैं तो ये फिल्म एक बार देखी जा सकती है फिल्म की कहानी सामान है समवादो को काफी दंदार तरीके से लिखा गया है जिसकी वज़े से कहानी सुनते वक्त सिल्सलेवार घटना देखना दिल्चस्प हो जाता है फिल्म का एक्षन जबरदस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्षन और समवादो को दर्शाया गया है उसी तरह का फ्लेवर फिल्म में भी देखने को मिलता है जोन अबरहम और मनुज बाजबे के बीच चोर सिपाही वाली कहानी बड़े अच्छे तरीके से दिखती है फिल्म का बैग्राउंड स्कोर बढ़िया है और भरस्टा चार खतम करने के लिए परियोग में लाए गया स्टायल को अच्छे तरीके से दर्शाया गया है मनुज बाजबे एक बाजबे पर फिर से दमदार अक्टिंग करते नजराते हैं वह एक्षन के लिए मस्हूर जोन अबरहम पूरी तरह से किरदार में डूबे नजराते हैं मनीज चोधरी और आईसा सरमा का काम भी सहज है हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पराधरित फिल्में बॉक्स अफिस पर लगातार चाही रही लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गए किवे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफी नहीं होते उसमें हर तरह के मसाले सही मातरा में डाले जाने चाहिए इसलिए कमर्सिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही जरूरी है लंबे समय के बाद संपोर मसाला फिलम सत्मे जैते के रूम में दर्शकों के सामने आई है इसमें एक्षन के लिए जौन अबरहम है अभिने के लिए मनोजबास पे ही है आईटम सांग के लिए नूरा फते ही हैं और भरष्टाचार को मिटाने का भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है सत्मे जैते ऐसी हिंसक से भरी फिलम है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते कथित होरो और निजाना अबरहम हर कथित मजरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है वजह है कि भरष्टाचार का अरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर करोसिन डाल कर आग लगा ली थी यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है सिर्फ हिंसा के भरमार है पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ पार्ट पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है फिल्म के लिए भारी भरकम डालाक्स लिखे गए हैं लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं मनुज बाजपी और जान अबरहम के किरदार के लड़ाई को कहीं बेहतर तरीके से दिखा जा सकता था लेकिन इस क्रिप्ट इसमें फैल हो गई सत्मे जयते इंतकाम और अच्छाई के सालो पुराने आइडिया को बेचने की कोशिश कर रही है लेकिन इसका अतिनाटकी पर दरसन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जोन अबरहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे एक्षन के पेच्छा कर सकते हैं लेकिन कभी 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 या कापी भाया नग हो जाता है सचिया है कि फिल्म की कहानी आज के समय में कापी परसंगीग है लेकिन फिल्म में इस कहानी को बहने का कहने का तरीका सबसे इसे कमज़र बनाता है सत्मे जैते देश भक्ती और सोचल मैसेज देने में नाकाम्याब रही है लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है आज भी एक बड़ी और्टेन्स मसाला फिल्मों पर अपनी जैब ढीली करती है इसके लवा लंबे विकेंट का फाइदा भी इस फिल्म को मिलेगा ऐसे में ये ये आप मसाला एंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जार ही लड़ाई पर आधारित फिल्म सत्त में जैते रिलीज हो गई थी फिल्म एक्षन से भरपूर थी फिल्म की सुरुआत तो अच्छी होती है लेकिन इंटरॉल के बाद ये फिल्म आपको बोजिल महसूस होने लगती है फिल्म की कहानी बिखर जाती है और फिल्म अपने पॉइंट से भटक जाती है पिलम की कहानी बहुत ही सिंपल है बीर एनी जोन अब्रहम एक आर्टिस्ट है जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारड़ हुए आतम हत्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिंदिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्षन को मिटाना अपने इस मकसर को पूरा करने के लिए बीर करप्षन कर रहे पुलिस वालों को जिंदा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है डी सी पी स्वान सेनी मनुच बाजबे की इंटरी और तब ही सुरू होता है लुका छिपी का ये खेल जॉन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं इस बार जॉन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेश नहीं कर पाए है वह अगर बात करें मनुच बाजबे के तो हर बार की तरह है एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीत लेते हैं कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनुच बाजबे के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है फिल्म की एक्टिर साइसा सर्मा ने अपने किरदार को बाख़ो भी निभाया है डारेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत आच्छी चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आती है फिल्म के मुजिक की बात करें तो इस फिल्म का गाना दिल पर पहले ही सुपर हिट हो चुका था इस गाने में नुरा फतेही का आउतार लोगों को काफी पसंद आये था फिल्म के डालॉग अच्छे लिखे गए थे खास करकि हम बात करें जौन अबरहम और मनुज बास्परी के डालॉग की तो आप कोशियर्टी बजाने पर मजबूर कर सकते हैं अगर आप एक्षन फिल्मों के सौकीन हैं तो यकिनन ये फिल्म आपके लिए है फिल्म के सबसे बड़ी कमी है इसकी कमजोर स्क्रेप्ट फिल्म देखते वक्त आप आसानी से अंदजा लगा सकते हैं कि अगले सीन में क्या होने वाला है सत्मय जते मिलाब मिलन जाफेरी दोरा लिखित और निर्देशित 2018 की भारती हिंदी भांसा की एक्षन फिल्लर फिल्म है टी सीरीज दोरा निर्मित और बितरित फिल्म सूट आट वाडला जोकी 2013 में आई थी के बाद जोन अबरहम और बाजबे के बीच दूसरे सहियों को ये चिने हित करती है इसको निर्देशित कैथा मिलन मिलाब जाफेरी ने लिखी गए थी मिलन मिलाब जाफेरी के दोरा इसमें संगीत दिया था साजिद वाजिद और तरिशिबाज की रोचक कोहली और को प्रभू मुखरजी में इसमें बेगरण मिजिक दिया था संजे चोधरी ने इस फिल्म का बज़र था 38 करोड रुपे और इसकी कमाई हुए थी 110 करोड रुपे सत्मय जैते के लिए मुख फोटोग्राफी 5 मार्स 2018 को शुरू हुई थी या 15 अगर्स 2018 को भारत के सोतंतरता दिवस के मौके पर 22 सिनेमा घरो में रिलीज हुई थी 25 स्क्रीन पर शुरू हुई इस फिल्म को समिशकों से मिली चुली प्रतक्रिया मिली और अक्षे कमार अपनी तरीमा काक्ती की चपोर्ट ड्रामा कोल्ट से टकरा गई फिर भी सत्मय जैते को दर्शकों ने खुप सराहा और एरेटेट फिल्म के शुरुआती दिन के कई रिकार्ट तोड़ दिये फिल्म बॉक्स अफिस पर सफल रही और चाल के सबसे ज़्यादा कमाय करने वाली बॉली बुट फिल्म के रूम में उभरी दुनिया भर में 1.10 बिलियन सत्मय जैते टू एक स्विकल 2021 में रिलीज किया गया था कहानी सतरक बीरेंत्र यानि बीर राथोड की है जो पुलिस अधकारियों को मारता है एक इमानतार पुलिस अधकारी स्वांस राथोड को बीर का सिकार करने के लिए बुलाया जाता है जब सरेर की गिंती बढ़ने लगती है बीर एक पेंटर और चोकिदार है जो भरष्ट पुलिस वालों को आग लगा कर मारता है अपने पहंचान ओजागर किये बिना वाब रष्ट चारियों का सफाय करने के लिए जंता का समर्थन हासिल करता है और सिखा नामक पहसुचिकस्च के साथ गनिश संबंध भी बनाता है बढ़ती लासों की संख्यास चिंतित और अन मनीश सुकला ने हथ्यारे को पकड़ने के लिए किमांदार अधिकारी सिवांस को बलाया अब आज बदलने वाले एप्लीकेशन का उप्यों करते विए बीर सिवांस को फोन करता है और एक भरष्ट अधिकारी को जान से मारने की धंकी देता है सिवांस को विश्वास दिला और हत्या के पैटन को सत्य में उजयते के अनुसार होने का पता चलता है और आगला लाचू वाई अच्छर से सुरू होने वाले एक सिवांस और उसकी टीम सिवांस का पता लगाती है और निगरानी सुरू करती है लेकिन वे हत्यारे के प्रतिच्छा कर रहे हैं एक पलिस वाले के रूब में परचन पुले बीर पुलिस स्टेशन में परवेश करता है और एक भरष्ट पुलिस वाले को परतारित करता है निर्दोस संदेक्त उसके आग लगाने के बाद सिवांस चीक सुनता है और पुलिस वाले को जलता हुआ देखने के लिए इस टेशन पहुं चुपके से कमरे में खुच जाता है अधिकारी को एक बार फिर आग लगा देता है सारन बजने की आवास सुनकर सिवांस कमरे में आता है और दरवाजा खोलते हैं एक भी स्पोर्ट की चपेट में आ जाता है बीर बाथरूम में लोडता है खुद को घाल पाता है और पीछे से हत्यारे दौरा हमला किया जाने का नाटे करता है बाद में सुवान्स सभी भरष्ट पुलिस कर्मियों को एक सुरचित घर में एकटा करता है लेकिन बीर इसे जलाने में कामयाब हो जाता है और सिखा को डेट पर ले जाता है जो उसे एक दिन के लिए बहाना देता है बाद में बीर ने खुद को खुण से लटपत कर लिया और एक भरष्ट अधिकारी की पिटाई कर दी असूरा वह सर्बचनिक रूप से उसे मार देता है इसके बाद सिखा करता है लेकिन खुद को बीर दोरा बंदू की नोक पर पकड़ा हुआ पता है सिखानस तब बताते हैं कि कैसे बीर के आतंकित पुर्षो की पैंटिंग जो मारे गयतकारियों से मिलती जलती है ने बीर को हत्यारा बताया सिखानस बीर को आत्प समर्पड करने के लिए कहता है लेकिन वह मना कर देता है और भागने में सफल हो जाता है कमिशनर सुकला के साथ सिखानस को बीर में उसी अस्तान पर बिलाया जहां उसके पता की मरती हुई थी सुकला की बेटी होने के खुलासा करने वाली सिखा बीर की हिरासत में है बीर दोरा सुकला दोरा खुद पर मिट्टी का तेल डालने और खुलासा करने के बाद सुवांस चौक जाता है कि उसने अपने पिता को फसाया क्योंकि उसने पुलिस बल में किसी को भी रिस्वात देने के आनमत नहीं दी थी बीर ने खुद को आतम सोर्पड करने का फैसला किया पहल इस से पहले कि सुकला ने भाईयों को खतम करने के लिए अपने पुलिस की से नको बुलाया आगामी लड़ाई में बीर ने पुलिस कर्मियों को मार डाला और सुकला को किनारे कर दिया रुन रुकने के कई अनुरुधों के बाद एक अनुच्छिक सिवान सुकला को मारने से पहले बीर को गोली मार देता है हला कि सुकला के सिर्फ पर दाड़े गए मिट्टी के तेल को महसूस करना अभी बीता जा है और अपने पिता के पदक के पास एक माचिस पड़ी हुई है जिसमें लिखा है सत्ति में उजयते एक मरतव हुआ बीर उसे जलाता है और सुकला को आगे लगा कर आग को आग लगा कर मार देता है सिवानस और सिखा तब बीर के पाह जाते हैं जो सिवानस को उनके पिता दोरा सिखाई के सबहत सुनाने के लिए कहता है वो उसे एक साथ सुनाते हैं लेकिन बीच में हिबीर सिवांस की बाहों में मर जाता है यह फिल्म 15 अगर 2018 को भारती सुतंतरता दिवस के मौके पर रिलीज हुई थी यह फिल्म अक्षा कुमार की गोल्ड के साथ रिलीज हुई थी फिल्म के लिए संगी साजित वाजित तनिश्बाग्ची वुचक कोली और आर्को प्रबो मखर जी दोरा रचित थे जबकि गीस सब्बी रहमत कुमार आरको प्रबो मखर जी दानि साबरी और इकका दोरा लिखे गए थे बैग्राइब इसकोर्शन जी सोधरी द्वारा रचित था फिलम का पहला कि 1999 की फिलम सिर्फ तम से दिल बर मुल रूप से अलकाय गिनिक द्वारा गाया गया और नदेम सरोड दोरा रचित इस फिल्म के लिए तरेश भास की दोरा नेहा का कड़ दोरा एपूल गाना गया गया था धोरी बनुशाली और एका की आवाज में बनाय गया है यह 4 जुले 2008 को रिलीज किया गया था मध्यपुर्वी संगीत प्रभावों के साथ पुना कलपना की गई और इसे संगीत वीडियो में नुरा फते ही ने बेली डांस किया यह गित गित के साथ सबी संस्क्रडो अर्बी भासा सहीत के साल लोग प्री हो गया एक से अधिक प्राप्त करने के बाई यूटूब पर बिलियोन बीज इस पे इस गाने को मिले थे फिलम का दूसरा गित पानियोसा जिसे आतिप असलम और तुलसी कुमार ने गया था 12 जुले 2008 को रिलीज किया गया था मुल्रुप से साबरी बदर दोरा रिचित और गया गया था जिसे 26 जुले 2008 को वाजित खान दोरा फिर से बनाया गया गया था 14 अंतिम की तेरे जिसा जिसे आर्को प्रभू मखरजी और तुलसी दोरा गया गया था एक अगस्त को रिलीज किया गया था 2018 सांट्रेग एक अगस्त को टी सिरीज दोरा चारी किया गया था इसमें कुल चार गाने थे दिलबर, पानियों सा, तजदार ए हरम, तेरे जिसा जिसे गया था तरिचिवाज की रोचक कोली, चाजिद वाजिद अर्को ने सत्मे जैते ने पहले दिन भारत में 205 मिलियन की सुद्ध कमाई की इस प्रकाजोन अबरहम के लिए सबसे अधिक आपनिंग डे कलेक्शन का रिकार्ड बनाया संजू, रेस्थिरी, गोल्ड और बागी टू के बाद 2018 की पाँच वी सबसे बड़ी आपनर फिल्म रही 569.1 मिलियन हो गया था भारत में फिल्म का अजिवन संग्रे 1082.1 मिलियन है जिसमें 887.2 मिलियन का सुद्ध कुल संग्रे सामिल है इसने अपने पूरे दोर में विदेश सी बॉक्स आपिस पर 146.9 मिलियन की कमाई की थी सत्में जैते का 20 पापी सकल 1.08 बिलियन था जान अब्रहम और दिब्या खोसला कुमार के साथ मोखी भूंकानी भाने के बास जुकल की पुष्ट की गई यह मिलन मिलाब जाफेरी द्वार निदेशित और भुषण कमार, करश्ण कमार, मोनिस्सा अडवानी, मधु भोजवानी और निखल अडवानी द्वार निर्मित होगी सत्में जैते टू सेर्शक्स या 13 मैं 2021 को रिलीज होने वाली थी मिलन मिलाब जाफेरी ने सत्में जैते नामक फिलम उस दर्सक वर्क के लिए बनाई है जो बड़े परदे पर सिर्फ मारा कूटी देखना पसंद करते हैं उससे कहानी अभिने निर्देशन या लाजिक से कोई मतलब नहीं होता गिसीपटी कहानी और बासी हो चुके फारमूलों में जकड़ी सत्में जैते में मिलन निर्देशक और लेखा के रूम में कुछ भी नया नहीं दे पाएं सत्तर और असी के दसक में इस तरह की फिलमें बना करती थी जिसमें हीरो के बस्पन को खूब दिखा जाता था पिता को इमानदारी की सजा मिल जाती थी बड़े होकर ये बच्चे अपनी राह पर चल पड़ते हैं और किसी चोराहे पर आमने सामने हो जाते हैं यही सब सत्में जैते में दोहराया गया है फिलम में एक भी ऐसा पल नहीं है जो पहले कभी देखा न गया हो बीर यानि जौन अबरहम यंगरी एंग मैन है वह भरष्ट पलिस कर्मी को चुन चुन कर जला देता है पुलिस बिभाग में हलचल मत जाती है पुलिस इंस्पेक्टर सिवान जैनि मनोज बाचपई को जिम्मेदारी दी जाती है कि वह इस पुलिस के दुस्मन को ढूड़ निकारे बीर को जब यह पते चलता है तो वह सिवान्स को फोन लगा कर हत्याओं के बारे में बात करता है और चुनेती देता है सिवांत के साथ एक सूत्र लगता है जिस से वह उसको पकड़ने के करीब पहुंचाता है क्या वह बीर को पकड़ लेता है बीर ये हत्या क्यों कर रहा है इसके जवाब फिल्म में मिलते है कहानी का सबसे कमजोर पहलू या है कि जब यहाराज खुलता है कि बीर हत्या क्यों कर रहा है तो उस घटना में और बीर द्वारादी के हत्याओं में कोई connection नजर नहीं आता बीर को जब पता था कि उसका दुस्मन कौन है तो उसी आदमी को खतम कर सकता था वह धेर सारे पुलिस आफसर की हत्या क्यों करता है ठीक है कि वह भरष्ट पुलिस आफसर हिन को मौत के घाट उतारता है लेकिन जिस तरह से लेखक ने इन बातों को जोडने की कुशिस की है वो बिलकुल भी लोजिक के हिसाब से सही नहीं है सुरुआत में जरूर फिल्म थोड़ी उम्मीद जगाती है लेकिन जब धीरे धीरे लोजिक का साथ छुटने लगता है तो फिल्म का गराप नीचे के और तेजी से आने लगता है और आखरी के घंटे में तो फिल्म में कोई रुच नहीं रह जाती बीर के लिए बड़े पुलिस आफसर की हत्या करना चुटकी बचाने जैसा रहता है साहरे राम पिट्रोल पंप पर और पुलिस थाने में घुच कर वा अपना काम कर जाता है दूसरी वर सिवांस को काबिल पुलिस आफसर दिखाय गया है लेकिन वा असहाय ही नजर आता है बीर का सिवांस को फोन लगाने वाली बात भी गले नहीं उतरती क्यों वा अपने लिए ही मुश्किल पैदा कर रहा है निर्देशक को सिर्फ दोनों की टकर दिखानी थी इसलिए बाद डाल दी गई मिलन मिलाब जाफेरी का ध्यान सिर्फ इसी पर रहा कि किसी भी तरह फाइट सिन डाले जाएं उन्हें इस्टाइलिस बनाए जाए बहले ही वे कहानी में फिट होते हैं या नहीं यही हाल समवादों का है सिन में किसी भी तरह समवाद को डाला गया है फाइट सिन एक्षन प्रेमियों को थोड़ा खुश कर सकते हैं हालाकि इन में कई उन्समिन में नई बात नहीं है, लेकिन जोन अबरहम को एक्षन करते देखना अच्छा लगता है, जोन अबरहम का चेहरा पूरी फिल्में एक सा रहा, कैसा भी सीन हो, उनके चेहरे पर कोई भाव नहीं आता, फाइटिंग सीन में तो वह चल जाता है, लेक खा गया कि फिल्म में एक हिरोएन होना चाहिए, आईसा का अब ने निरास जनक है, सत्मे जयते के बारे में सत्य बात यहीं है कि इससे दूर ही रहा जाये तो अच्छा है, किसी जमाने में दो अच्छे दोस्त रहे, अक्षोकमार और जोन अबरहम आप अक्रम सा साथ काम न साला और हाउसफुल जैसी फिल्मों में साथ काम कर चुके हैं, लेकिन इस बार वो साथ नहीं बलकि आमने सामने थे, जहां च्छे कमार हांकी खिलाडी और कोचे तपन दास की बायपिक के साथ 15 अगस्त को बनाने के लिए मैदान में उतरे थे, वही जोन अबरहम और जोन अबरहम का एक ही मकसद होता है, पलिस फोर्स में मौझूद करप्ट लोगों को सिर से हटाना, करप्ट पलिस वालों को जिंदा जला कर वो सत्त की जीत करना चाहता है, इस हत्यारे को रोकने के लिए DCP सुवां सिने मने उजबास भी को काम पर लगा जाता है, और चुह ऐसे में देशबक्ती के साथ उनका एक्सपरिमेंट हैरत करता है, हाला कि देशबक्ती फिल्मों के एक्सपर्ट मनोजबाच पर एल ओसी कारगिल, नामसावाना, आयारी, इस्पिसल 26 और जॉन अबरहम, मदरास कैफे, परमाडू फोर्स इस फिल्म में मौझूद हैं, आप इस से पहले देशबक्ती फिल्म पराने का एक्सपरियंस नहीं है, शुरुआती घंटे में फिल्म बिखरने लगती है, फिल्म में नुरा फतही का दिलबर गाना अपना काम ठेक से करता है, और इस गाने को वो सुपर हिट अवतार में हैं, फिल्म का बेग्राउंड इसको भी फिल्म का साथ देता है, लेकिन बार बार एक ही संदेश, हीरो का एक ही मकसद आपको बोर करता है, हाला कि जॉन और मनुज बाजपई की डालॉग शीटी बजाने लाइक हैं, और फिर इस फिल्म में जॉन का मसा अमका मसलप और आपको कल के जिम के लिए प्रेयर करता है मनुज बाजपई फिल्म में वही करते हैं जो करने में एक्सपर्ट हैं, वो आपको बांध लेते हैं और कमजोर स्क्रिप्ट से आपका मज़ा खराब नहीं होने देते हैं, जहां जॉन एक्सन में हिट हैं, मनुज बाजपई परिजन्स में ही कमाल कर देते हैं, फिल्म में परमाड़ों अच्छी लगी थी तो ये फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है हला कि अगर आप लॉजिक सिनेमा देखने वालों में से हैं तो ये फिल्म आपको आधे घंटे में ही परेशान कर सकती है ये मारधार से भरपूर एक एक्शन ट्रामा है फिल्म सत्य में जैते का कांसेप्ट सिस्टम से लड़ाई को लेकर है डारेक्टर मिलाब जाफेरी की फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्सन पर बेश्ट है बीर अनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है लेकिन वो एक सीक्रेट किलर है बेर पुलिस वालों को जला कर मारता है और मारने के बाद उनका इस केस बनाता है जब पुलिस फोर्स उसे पकड़ने में कामय अब नहीं होती तो DCP सिवांस यानिमनुजवाश्पई को ये केस दिया जाता है सिवांस चिलर को पकड़ने की कोश़िस करता है और किलर उसकी नाग के नीचे से पुलिस वालों को मारना जारी रखता है बेर के किलर बनने के पिछे की कहानी भी है DCP सिवांस राथोड एक इमानदार पुलिस आफसर है जो किलर के माइंट में चलने वाले प्लैन को क्रे कर लेता है कहानी में आगे क्या होता है कि ये स्क्रिप्ट राइटर भी लगता भोल गये हैं इस फिल्म के साथ यही इस्यू है इसकी सांदार सुरुआत होती है और एक पॉइंट पर पहुंचने के बाद भटक जाती है फिल्म का सब्जेक्ट आउटेड है जिसमें आगे क्या होगा आप आसानी से पता लगा सकते हैं फिल्म का डारेक्शन और राइटिंग दोनों ही बहुत खराब हैं आप डिशाइड नहीं कर सकते कि दोनों मेंसे ज्यादा खराब क्या है फिल्म के डारेक्टर मिलाब जाफिरी ने ही कहानी लिखी है उनके सिगनेशर डालाग ने फिल्म को कॉमडी बना दिया है सीरियस सीन में भी फिल्म के डालाग फ़नी लगते हैं फिल्म को सीरिसली लेना इंपॉसबल है जोन अबरहम हमेशा कितरा समझदार एक्टर रहे हैं लेकिन हैबी मसल्स और एटिट्यूड के अलावा वो किसी चीज में इन्वाल्ब नहीं लगते हैं वो स्क्रीन पर कौन सा सीन कर रहे हैं उन्हें इससे कोई मतलब नहीं लगता किलिंग से लेकर रोमांस करते हुए उनके एक्सप्रेशन सेम रहते हैं बस पंच मारते वक्त वे अभने करते हुए दिखते हैं कहानी में हिरोईन सिखा यानि आईसा सर्मा दुनिया में सबसे अच्छी लड़की है ऐसा दिखाया गया है वे जानूरों की क्यार करती है बीच को साप करती है NGO में बच्चो को पढ़ाती है और पेंटिंग भी करती है ईसा सर्मा ने अच्छा काम किया है मनुज बाजपेई ने अपने किरदार के सार्थ नयाय किया है लेकिन फिल्म की बेकूपिया उनके सांदार अभिने पर भारी पड़ती है अमरता खनविकर जिन्होंने सुवांस की पतनी का रोल किया है उनका रोल बहुत छोटा है फिल्म में रोना फतेही का डांसिंग आइटम नंबर दिल पर दिल पर अच्छा है इसके लावा आतिप असलम का पानियो सा भी अच्छा ट्रेक है बागी के अल्बम का म्यूजिक भी सूधिंग है इस फिल्म को देखर अपना टाइम और पैसे बरबाद ना करें परमाडू की सफलता पर सवार जोना बरहम अब एक संथिलर सत्मय जायते के साथ हाजिर थे गुच्छे से भरा बैठा एक सक्स कैसे है किले दम पर क्राप्सन के खिलाप लड़ता है इससे सत्मय जायते में दिखाने की कोसिस की गई है फिल्म की कहानी ठीक ठाक है लेकिन सत्मय जायते सतिता से मीलो दूर दिखाए देती है इस मसाला फिल्म को देखते हुए आपको कई बार सत्तर और असी के दसके फिल्मों की याद आ सकती है फिल्म की सुरुवात में बीर एनी जान अबरहम एक पुलिस वाले को जिन्दा जला देता है और इस घर्णा के बाद ही फिल्म का प्लाट तेयार होता है ये फिल्म सिस्टम से लड़ते एक युवा की कहानी है जो करप्ट पुलिस वालों को ठेकाने लगाना चाहता है फिल्म की कहानी पुलिस फोर्स में फैले करप्शन पर आधारित है फिल्म में जौन अबरहम जिस स्कुर्दार को निभा रहे हैं उसका नाम बीर है और वो एक आर्टिस्ट है वो भरष्ट पुलिस वालों को मारता है और फिर उनका इस केज भी बनाता है बीर हर उस जगह पुलिस वाले की चान के पीछे लगा होता है जो करप्शन में लिप्ट है वो इसको पकड़ने का जिम्मा इंस्पेक्टर सिवांस यानि मनुज बाचपई को दिया जाता है सो तंजरता दिवस के दिन रिलीज होने वाली इस फिल्म में देश भक्ती के कई पार्ट पढ़ने को मिलते हैं बुराई पराच्छाई की चीट जैसे बरसो पुराने कांसेट को बेचनी की कोशिश में ये फिल्म बेहद नाटकी लगती है फिल्म की कहानी आज के दोर में परसंगिक है लेकिन लचर, स्क्रिप्ट और कमर्शिल अंदाज के चलते हैं फिल्म यथार्थ से दूर दिखाए देती है हलाकि जॉन कई अक्षिन सिक्वेंस में परभावित करते हैं टायर फारते हुए और बुरे लोगों की पिटाई करते हुए उन्होंने एक एंगरी एंग मैन की भूम का निभाई है मनोजबाच पे इस तरह के रोल्स पहले भी निभाच चुके हैं और एक दढ़र और अपने दमदार डायलाग से वे दर्सकों को बांध कर रखते हैं न्यू कुमार आईसा सर्मा कैमरे पर काफी कॉन्पिटन नजर आई हैं फिल्म पर माडू के साथ ही अपने सीनियर एक्टर और दोस्त अक्षे कुमार की राह चलने वाले जोन अबरहम और मसाला देशबक्ती फिल्मों में भी अपना भाग या जमा रहे हैं भारी डायलाग डिलिबरी और एक्षन मसाला फिल्में काफी पसंद हैं तो ये फिल्म एक बार देखी जा सकती है फिल्म की कहानी सामान है समवादो को काफी दमदार तरीके से लिखा गया है जिसकी वज़े से कहानी सुनते वक्त सिल्सलेवार घटनाय देखना दिल्चस्प हो जाता है फिल्म का एक्षन जबर्दस्त और इस तरह से ट्रेलर में एक्षन और समादो को दर्सा आ गया है उसी तरह का फ्लेवर फिल्म में भी देखने को मिलता है जोन अबरहम और मनुजबाजबे के बीच चोर स्पाही वाली कहानी बड़े अच्छे तरीके से ज़सती है फिल्म का बैग्राउंड स्कोर बढ़िया है और भरष्टा चार खतम करने के लिए परियोग में लाए गया स्टाइल को अच्छे तरीके से दर्सा आ गया है मनुजबाजबे एक बार फिर से दंदार एक्टिंग करते नज़राते हैं वह एक्षन के लिए मसहूर जौनबराम पूरी तरह से किरदार में डूबे नज़राते हैं मनिश चौधरी और आईसा सर्मा का काम भी सहज है हमारे देश में हमेशा सही एक मसाला फिल्म को संपूर इंटर्टेनर माना जाता है हलाकि पिछले कई साल से बायोपिक और मुद्दो पराधरित फिल्में बाक्स अफिस पर लगातार चाही रही लेकिन इस दोर में फिल्मकार भोल गया कि वे लाजवाब खाना बनाने के लिए एक ही तरह के मसाले काफी नहीं होते उसमें हर तरह के मसाले सही मातरा में डाले जाने चाहिए इसलिए कमर्शिल मसाला फिल्मों का भी होना उतना ही जरूरी है लंबे समय के बाद संपूर मसाला फिल्म सत्मय जैते के रूम में दर्शकों के सामने आई है इसमें एक्सन के लिए जौन अबराहम है अभिने के लिए मनोजबास पे ही हैं आइटम सांग के लिए नूरा फते ही हैं और भरष्टाचार को मिटाने का भारतियों के दिल में छुपा एक सपना भी है सत्य में जैते ऐसी हिंसक से भरी फिल्म है जिसका आप समर्थन नहीं कर सकते कथित हुरो निजाना अबरहम हर कथित मुझरिम को माचिस की तीलिया सुलगाते हुए जिन्दा आग के हवाले कर रहा है वज़े है कि भरष्टाचार का औरोप लगने पर उनके पिता ने खुद पर केरोसिन डाल कर आग लगा ली थी यह भी कहा जाता है कि यह दो लाइनों के बाद कहानी नाम की कोई चीज नहीं है सिर्फ हिंसा की भरमार है पूरी फिल्म अच्छाई और बुराई की लड़ाई और देशभक्ती के कुछ पार्ट पढ़ाते हुए आगे बढ़ती है फिल्म के लिए भारी भरकम डालॉक्स लिखे गए हैं लेकिन वे फिल्म पर भी भारी पढ़ रहे हैं मनुज बाजपी और जान अबरहम के किरदार के लड़ाई को कहीं बेहतर तरीके से दिखा जा सकता था लेकिन इस क्रिप्ट इसमें फेल हो गई सत्मे जैते इंतकाम और अच्छाई के सालो पुराने आइडिया को बेचने की कोशिश कर रही है लेकिन इसका अतिनाटकी पर दरसन की काड़ इसमें हजमा करना मुश्कुल हो जाता है जोन अबरहम के होने की वज़े से आप इसमें अच्छे एक्षन के पेच्छा कर सकते हैं लेकिन कभी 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 या कापी भायान अख हो जाता है सचिया है कि फिल्म की कहानी आज के समय में कापी परसंगीग है लेकिन फिल्म में इस कहानी को बहने का कहने का तरीका सबसे इसे कमजोर बनाता है सत्मे जैते देशभक्ति और सोचल मैसेज देने में नाकामयाब रही है लेकिन हाँ ये फिल्म मसाला एंटर्टेनर जरूर है आज भी एक बड़ी ओडियंस मसाला फिल्मों पर अपनी जेब ढीली करती है इसके लोगा लंबे बीकेंट का फाइदा भी इस फिल्म को मिलेगा ऐसे में यदि आप मसाला इंटर्टेनर पसंद करते हैं तो आप ये फिल्म एक बार देख सकते हैं देश में हो रहे करप्सन और इसे बढ़ावा देरे सिस्टम से की जारही लड़ाई पर आधारित फिल्म सत्त में उजयते रिलीज हो गई थी फिल्म एक्शन से भरपूर थी फिल्म की सुरुआत तो अच्छी होती है लेकिन इंटरॉल के बाद ये फिल्म आपको बोजिल महसूस होने लगती है फिल्म की कहानी बिखर जाती है और फिल्म अपने पॉइंट से भटक जाती है फिलम की कहानी बहुत ही सिंपल है बीर एनी जोन अबरहम एक आर्टिस्ट है जिसके पिता पुलिस में काम करते थे बीर के पिता को एक जूटे करप्सन के केस में फसा दिया जाता है जिसके कारड़ हुए आतम हत्या कर लेते हैं अपनी आखों से अपने पिता की इस मौत को देखने के बाद बीर की जिंदिगे के सिर्फ एक ही मकसर रह जाता है और वो है पुलिस फोर्स में हो रहे करप्सन को मिटाना अपने इस मकसर को पुरा करने के लिए बीर करप्सन कर रहे पुलिस वालों को जिन्दा जलाने लगता है बीर को रोकने के लिए होती है DCP स्वांसिनी मनुजबाजबे की इंटरी और तब ही सुरू होता है लुका छिपी का एक खेल जौन अपने मसल्स के लिए फिल्म में पसंद किये जा रहे हैं इस बार जौन अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेश नहीं कर पाए है वह अगर बात करें मनुजबाजबे के तो हर बार की तरह एक बार फिर अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों का दिल जीद लेते हैं कमजोर इस क्रिप्ट के बावजूद मनुजबाजबे के एक्टिंग आपको फिल्म से बांधे रखती है फिल्म की एक्टिर साइसा सर्मा ने अपने किलदार को बाखोवी निभाया है डारेक्शन की बात करें तो इस बार मिलन दर्सकों पर बहुत आच्छे चाप छोड़ते नजर नहीं आते हैं फिल्म काफी बिखरी हुई नजर आते है